गुड मॉर्निंग। आज हम JEE 2021 paper first organic chemistry वाला पोर्शन डिस्कस करने जा रहे हैं। सेक्शन ए, सेक्शन ए के अंदर फर्स्ट प्रॉब्लम क्या कह रहा है, the major product form in the following reaction. आपके पास NaNH2 plus liquid NH3 दे रखा है, इसके अंदर आपको बताना है कि मेजर प्रोडक्ट कौन सा फॉर्म होगा, ठीक है। तो यहाँ पे आपके पास टर्मिनल अल्काइन दे रखा है, ठीक है ना, और ये नॉर्मल अल्काइन। तो आपको मालूम होना चाहिए कि बर्च, बर्च रिडक्शन के अंदर अगर आप Na plus liquid NH3 लेते हो, इस कंडीशन में ये वाला अल्काइन जो है वो ट्रांस में कन्वर्ट हो जाता है। प्रोडक्ट जो फॉर्म होता है वो आपके पास कौन सा होता है, ट्रांस प्रोडक्ट फॉर्म होता है। मतलब ये वाला जो अल्काइन है वो किसमें कन्वर्ट हो जाना चाहिए, ट्रांस के अंदर कन्वर्ट हो जाना चाहिए। तो आपके पास ये वाला तो क्या आ रहा है, सिस आ रहा है, तो ये वाला भी आपके पास कौन सा आ रहा है, सिस आ रहा है। तो ट्रांस एक तो ये वाला है और दूसरा आपके पास कौन सा आ रहा है, ये वाला, ठीक है ना। लेकिन ये ध्यान रखें ये टर्मिनल अल्काइन को रिड्यूस नहीं करता है। टर्मिनल अल्काइन के केस में क्या होगा, R C triple bond C H, यहाँ पे एन एच टू माइनस जो है वो क्या करेगा, एच प्लस को एब्स्ट्रैक्ट कर लेगा। एच प्लस को एब्स्ट्रैक्ट करेगा तो यहाँ पे आपके पास क्या आएगा, ये वाला बन जाएगा। फिर बाद में लिक्विड एन एच थ्री दे रखा है तो लिक्विड एन एच थ्री माइनस क्या करेगा, वापिस एच प्लस को ले लेगा, और एच प्लस को लेगा तो इसका मतलब टर्मिनल अल्काइन जो है वो अल्काइन की फॉर्म में ही रहेगा, टर्मिनल अल्काइन का रिडक्शन नहीं हो पाएगा। तो फर्स्ट ऑप्शन आपका नहीं आ सकता, आपका आंसर जो आएगा कौन सा आएगा, सेकंड आएगा। ये वाला आंसर इसलिए नहीं आ सकता क्योंकि प्रोडक्ट जो बनता है अल्काइन के केस में बर्च रिडक्शन कराते हो तब आपके पास कौन सा बनता है, ट्रांस वाला प्रोडक्ट बनता है, जबकि यहाँ पे आपके पास सिस आ रहा है और यहाँ पे भी आपके पास क्या आ रहा है, सिस आ रहा है। तो आंसर आपका बी वाला आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। चलो नेक्स्ट प्रॉब्लम, सेकंड प्रॉब्लम क्या कह रहा है, among the following conformation that corresponding to most stable conformation of mesobutane 2,3 diol. आपको क्या पूछा गया है कि मीजो 2,3 डायोल का मोस्ट स्टेबल कॉन्फॉर्मर कौन सा होगा। तो सबसे पहले यहाँ पे वर्ड पे गौर करें, यहाँ पे मीजो दे रखा है, तो आपके पास ये जो भी चारों स्ट्रक्चर दे रखे हैं ना वो आपके पास मीजो वाले स्ट्रक्चर होने चाहिए। तो देखिए सबसे पहले OH के ऑपोजिट में ये OH आ रहा है, यहाँ पे OH के ME के ऑपोजिट में ME आ रहा है, H के ऑपोजिट में H आ रहा है। तो ऑपोजिट मार इसका मतलब क्या होगा, सेंटर ऑफ सिमेट्री होगी, और सेंटर ऑफ सिमेट्री होगी जिसका मतलब क्या होगा, ये वाला कंपाउंड मीजो कंपाउंड होगा। तो अपना ये वाला मीजो कंपाउंड है, ठीक है ना, इसमें हम सेलेक्ट चेक करेंगे। इसके अंदर अगर मैं इसको रोटेट करूं तो ME के सामने ME आ जाएगा, OH के सामने OH आएगा, H के सामने H आएगा, जिसका मतलब ये वाला कंपाउंड भी आपके पास कौन सा है, मीजो कंपाउंड है। इसको अगर आप चेक करें तो देखो अगर मैं इसको थोड़ा सा रोटेट करूंगा ना, ME के साथ में ME आ जाएगा, अ, अ, लेकिन यहाँ पे H के साथ में, अ, H आ जाएगा। इसको अगर मैं इस तरीके से रोटेट किया तो OH के साथ में क्या आएगा, OH, Me के साथ में क्या आएगा, H आएगा। तो Me के साथ में H आएगा तो इसका मतलब क्या होगा, यहाँ पे प्लेन ऑफ सिमेट्री नहीं हो पाएगी। तो इसका मतलब ये वाला कंपाउंड मीजो कंपाउंड नहीं। फोर्थ वाला डी ऑप्शन को चेक किए, अगर मैं इसको मैं रोटेट करता हूं तो OH के सामने OH आ जाएगा, और अगर मैं इसको रोटेट करता हूं तो यहाँ पे आपके पास क्या होगा, Me इधर की तरफ आएगा, तो H के सामने क्या आएगा, Me आ जाएगा। तो इसका मतलब इसमें प्लेन ऑफ सिमेट्री नहीं आ पाएगी। तो ये वाला आपके पास क्या नहीं हो सकता, मीजो कंपाउंड नहीं हो सकता। अब इन दोनों में आपको चेक करना है कि इस मीजो के अंदर मोस्ट स्टेबल कॉन्फॉर्मर पूछा है, तो यहाँ पे ध्यान दो गोची फॉर्म के अंदर इसके अंदर क्या हो जाती है, हाइड्रोजन बॉन्डिंग हो जाती है, जबकि यहाँ पे OH OH ऑपोजिट मारे, यहाँ पे हाइड्रोजन बॉन्डिंग नहीं हो पाएगी। तो हाइड्रोजन बॉन्डिंग नहीं हो पाई तो इस वजह से आपके पास बी वाला ऑप्शन जो है वो सबसे ज्यादा स्टेबल हो जाएगा। तो इसका आंसर जो होगा कौन सा होगा बेटा, बी वाला आंसर आएगा, because of hydrogen bond. ठीक है।
Myself Dinesh Dadhich, team chemistry CLC. Okay, पहले हम सेक्शन वन में जो क्वेश्चंस है उनमें से डिस्कस करेंगे। ओके, तो सेक्शन वन में जो क्वेश्चंस है, तो सेक्शन वन में फिजिकल chemistry से रिलेटेड जो क्वेश्चंस है वो डिस्कस कर रहे हैं। For the given close packing structure a salt made of cation X and anion Y in below, the ions of only the ions of only face centers are show clearly. एक फेस सेंटर के आयन है हमें शो किए गए हैं। The packing fraction is approximately, आपको अप्रोक्सीमेटली इसका पैकिंग फ्रैक्शन कैलकुलेट करना है। अगर इसका पैकिंग फ्रैक्शन अप्रोक्सीमेटली हम कैलकुलेट करेंगे तो पैकिंग फ्रैक्शन के लिए हमारे पास जो वाई आयंस प्रेजेंट है, वाई आयंस हमें शो हो रहे हैं, वो कहां पे क्यूब के कॉर्नर पर प्रेजेंट है और एक्स एटम है वो फेस के सेंटर पर प्रेजेंट है और इसकी पैकिंग एफिशिएंसी हमें कैलकुलेट करनी है। ओके डियर स्टूडेंट्स, तो इसकी पैकिंग एफिशिएंसी कैलकुलेट करेंगे। तो पैकिंग एफिशिएंसी कैलकुलेट करने के लिए देखना बड़ा सिंपल सा कॉन्सेप्ट है। हमने फेस सेंटर पे क्यूब को अगर डिजाइन किया, ये अपने पास क्यूब था, फेस सेंटर पे एटम प्रेजेंट थे, यहां एटम प्रेजेंट था, ये फेस सेंटर पे अपने पास प्रेजेंट थे, ये एक्स था और ये अपने पास वाई एटम प्रेजेंट था। डियर स्टूडेंट्स, अगर आप डिस्कस कर रहे हैं, आप सोल्व कर रहे हैं, तो यहां से हम लिख सकते हैं कि two R Y is equal to A के इक्वल हो रहा है। हमें क्लियरली शो हो रहा है, देखना हमें क्लियरली शो हो रहा है कि two R Y is equal to किसके, ए के इक्वल है, और हमें यह भी शो हो रहा है कि two R Y plus two R X equal to root two A, क्योंकि ये वाली लेंथ कितनी हो जाएगी, अगर इसकी एज लेंथ को हमने ए मान लिया है तो ये क्या हो जाएगी, रूट टू ए हो जाएगी। तो हम इसको डिस्कस करें डियर स्टूडेंट्स, तो हमने कहा two R Y equal to A हो गया और two R X equal to कितना हो गया, two R X plus two R Y equal to root two A हो गया। बोल सकते हैं यहां से R X upon R Y का रेशियो कैलकुलेट करते हैं। यहां से आप R X upon R Y का रेशियो कैलकुलेट करते हैं तो ये रेशियो आ रहा है आपके पास 0.414 का रेशियो आपके पास आ रहा है। अगर हमें पैकिंग एफिशिएंसी कैलकुलेट करनी है तो पैकिंग एफिशिएंसी में हम लोग कहते हैं volume occupied by the atoms upon the volume of unit cell. यहां पे आप डिस्कस कर रहे हैं तो एक्स का कितना एटम प्रेजेंट है, 3 एटम्स प्रेजेंट है, और वाई का कितना एटम प्रेजेंट है, 1 एटम प्रेजेंट है। तो मैं लिख सकता हूं one into one into four by three pi R Y का cube plus three into four by three pi R X का क्यूब अपॉन क्या हो जाएगा, यूनिट सेल का वॉल्यूम ए क्यूब हो जाएगा। पैकिंग एफिशिएंसी कैलकुलेट करना है तो जो कॉमन आ रहे हैं उन्हें कॉमन ले लेते हैं। फोर बाई थ्री कॉमन था, पाई की पाई, आर वाई का क्यूब भी कॉमन ले लेते हैं। ए इक्वल टू कितना है, two R Y, A equal to मैं लिख देता हूं टू आर वाई का क्यूब कर देता हूं। ठीक है डियर स्टूडेंट्स, अपॉन अपने पास यहां क्या हो गया, 1 हो गया, plus three into R X upon R Y का क्यूब हो गया। डियर स्टूडेंट्स, अगर इसे सोल्व करें पैकिंग एफिशिएंसी तो अपने पास 4 पाई आर वाई का cube upon three into eight R Y का cube into one plus three zero point four one four.
का क्यूब। इससे हम अगर डिस्कस करते हैं और सोल्व करते हैं तो यहाँ से पैकिंग एफिशिएंसी नियर अबाउट 0.63 आ रही है, तो अपना आंसर कितना हो जाएगा, 0.63 आंसर हो जाएगा। ओके डियर स्टूडेंट्स, तो अगर आप बताना चाहते हैं आपका आंसर क्या हो जाएगा, तो हम ये बता सकते हैं कि अपना आंसर है वो हो जाएगा 0.63। तो अपना आंसर है B number answer correct answer हो जाएगा और ये 0.63 अपना आंसर होगा। Okay dear students,
hello students, मैं Dayal Chaudhary, team CLC team chemistry। आज अपने JEE ADVANCED के पेपर फर्स्ट के इनऑर्गेनिक के पार्ट के डिस्कशन की बात करते हैं। इसमें अपने क्वेश्चन चार नंबर का क्वेश्चन आया हुआ था, काफी अच्छा question. The calculated speed only magnetic moment of. अब आपको ये दो कॉम्प्लेक्स दिए हैं, इनका मैग्नेटिक मोमेंट आपको यहाँ पे क्या करना था, कैलकुलेट करना था। क्लियर? तो आप यहाँ पे देखिए NH3 आपका क्या होता है, एक स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड होता है, और फ्लोराइड आपका क्या है, वीक फील्ड लिगेंड है। लेकिन इन चीजों से यहाँ कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है। क्यों नहीं पड़ने वाला है? Chromium NH3 six plus three में है, प्लस थ्री में होने का मतलब आपका क्रोमियम प्लस थ्री में है, मतलब थ्री डी थ्री है। और अगर इसकी स्प्लिटिंग करें अपन तो स्ट्रॉन्ग फील्ड के अकॉर्डिंग स्प्लिटिंग ज्यादा होगी, लेकिन इलेक्ट्रॉन ही जब तीन है तो यहाँ तो जाने की बात ही नहीं है, पेयरिंग की तो बात ही नहीं हो रही। तो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन तीन आ गए, तीन अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन का मतलब है आप निकाल लो मैग्नेटिक मोमेंटम, बोर मैग्नेटॉन में आपका आ जाएगा थ्री पॉइंट एट सेवन के अप्रोक्स आ जाएगा। वैसे ही कॉपर एफ सिक्स से थ्री माइनस की बात कर रहा है, मतलब ये कॉपर प्लस थ्री में, प्लस थ्री में होने का मतलब है थ्री डी एट, और एट में लिगेंड जोन है ही नहीं ऑक्टाहेड्रल में, क्यों नहीं है वो आप समझ लीजिए। One two three four five six seven eight, unpaired electron two आ गए। तो वही ये फॉर्मूला लगा के अगर सोल्व करेंगे अपन तो ये टू पॉइंट एट फोर के समथिंग बोर मैग्नेटॉन आ जाएगा। तो आपका आंसर यहाँ पे कौन सा चला जाएगा, फर्स्ट आंसर आ जाएगा। क्लियर?
सेक्शन 2 से रिलेटेड हम क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। क्वेश्चन नंबर 5 हम डिस्कस करेंगे डियर स्टूडेंट्स। पैराग्राफ का क्वेश्चन है, in the following reaction scheme percentage yield are given along the arrow. यहां मैग्नीशियम कार्बाइड है, मैग्नीशियम कार्बाइड H2O के साथ रिएक्शन करके प्रोडक्ट P form कर रहा है, जो आगे NaNH2 और मिथाइल आयोडाइड के साथ रिएक्शन करके Q form कर रहा है with the 75% efficiency of the reactions. And Q आगे रेड हॉट Fe tube में रिएक्शंस करके 873 केल्विन पर आर फॉर्म कर रहा है विथ द 40% एफिशिएंसी। तो हमें एक्स की अमाउंट बतानी है, मतलब आर की अमाउंट बतानी है, एक्स ग्राम जो अमाउंट मिल रही है वो कितनी अमाउंट होगी। तो डियर स्टूडेंट्स, इसके बारे में रिएक्शन स्कीम को हम पहले डिस्कस करते हैं, फिर इसका आंसर ले आते हैं। ओके, हाँ डियर स्टूडेंट्स, हमारे पास सबसे पहले गिवन है Mg2C3। Mg2C3 है वो H2O के साथ रिएक्शन कर रहा है। H2O के साथ रिएक्शंस करेगा तो मेजर प्रोडक्ट में ये बनाएगा CH3 C triple bond CH, propyne का फॉर्मेशन करेगा। ठीक है, इसका अपने पास कितना मिल रहा है, 4 ग्राम प्रोडक्ट मिल रहा है। 4 ग्राम को अगर हम मोल में इंडिकेट करें तो इसका 0.1 मोल हमें एज ए प्रोडक्ट मिल रहा है। इसकी रिएक्शंस NaNH2, इसकी रिएक्शन NaNH2 और MEI के साथ करवाते हैं, मिथाइल आयोडाइड के साथ करवाते हैं विथ the 75% efficiency. 75% efficiency के साथ बनाते हैं तो इसमें हमारे पास प्रोडक्ट बनेगा CH3 C triple bond C और CH3, 2 butyne product बन जाएगा। ठीक है, इसकी रिएक्शंस हम लोग करवाते हैं, इसकी रिएक्शंस हम करवाते हैं red hot, red hot Fe tube, red hot Fe tube के साथ करवाते हैं हाई टेम्परेचर पे, तो अपने पास जो प्रोडक्ट बनेगा वो ये वाला प्रोडक्ट अपने पास बन रहा है। अपने पास ये प्रोडक्ट पॉलीमराइज्ड होके ये प्रोडक्ट बन रहा है with the 40% efficiency, with the 40% efficiency. तो डियर स्टूडेंट्स, पहले हमने इस रिएक्शन की स्कीम को चेक किया कि इस रिएक्शंस में हमें क्या-क्या प्रोडक्ट मिलेंगे और उसके अकॉर्डिंग हम इसे सोल्व करते हैं। तो डियर स्टूडेंट्स, इसका 0.1 मोल है तो हमारे पास इसका भी कितना मिलेगा, 0.1 मोल मिलेगा। लेकिन 0.1 मोल का अपने पास कितना मिल जाएगा, 75% मिलेगा, 75% प्रोडक्ट मिलेगा। तो हमें 2 ब्यूटाइन का ये मिलेगा। आगे अपने पास 40% एफिशिएंसी है, अगर इसमें हमारे पास 40% एफिशिएंसी है तो 0.1 into 75 multiply by 100, इसका मिलेगा, यहां इसके 3 मोल से इसका 1 मोल मिलेगा, तो इसका कितना मिलेगा, 1 बाई थ्री मोल मिलेगा, और ये इसका मिलेगा अपने को 40% एफिशिएंसी के साथ। कितने परसेंट एफिशिएंसी के साथ, 40% एफिशिएंसी के साथ। तो डियर स्टूडेंट इसे हम सोल्व करते हैं। ये आ गया अपने पास 3 और इसे सोल्व किया तो 4, ये 3 से 3 कैंसिल आउट और ये 4 से 4 कैंसिल आउट, 0 कैंसिल आउट। यहां अपने पास जो प्रोडक्ट का मोल मिल रहा है वो 0.01 मोल ऑब्टेन हो रहा है। अब इसका मास कैलकुलेट करना है तो इसके मोलर मास से हम लोग क्या कर देते हैं, मल्टीप्लाई कर देते हैं। इसका मोलर मास जो अपने पास हो जाएगा, वन मोलर मास 162 हो गया, 0.01 मिल रहा है, तो इसका जो मास अपने को ऑब्टेन होगा वो कितना हो जाएगा, 1.62 ग्राम अपने को ऑब्टेन हो जाएगा। तो डियर स्टूडेंट्स 1.62 इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चेक करते हैं इसका आंसर, तो इसका आंसर कितना हो जाएगा, 1.62 अपने पास लिखा हुआ है, 1.62 ग्राम इसका आंसर हो जाएगा। तो रिएक्शन स्कीम अगर हमें आती है तो हम आसानी से क्या कर पाएंगे, कैलकुलेट कर पाएंगे। ओके, नेक्स्ट डियर स्टूडेंट्स, इसी रिएक्शन स्कीम में हमें कैलकुलेट करना है जो हमारे पास प्रोपाइन बना था, प्रोपाइन रिएक्शंस कर रहा है Hg plus two Hg plus with the 100% efficiency, और रिएक्शन बेरियम हाइड्रोक्साइड के साथ रिएक्शंस करके टी प्रोडक्ट बना रहा है with the 80% of the efficiency. T react with the NaOCl 80% efficiency के साथ यू प्रोडक्ट बन रहा है। U decolourise the Baeyer's reagent, Baeyer reagent को डीकलराइज करता है। तो इस रिएक्शन स्कीम से होते हुए हमें प्रोडक्ट की अमाउंट बतानी है कि प्रोडक्ट की अमाउंट कितनी मिलेगी। तो ओके डियर स्टूडेंट्स, देखते हैं। हाँ डियर स्टूडेंट्स, हमारे पास लिखा हुआ था Mg two C three, Mg two C three H two O के साथ रिएक्शंस करके, एच टू ओ के साथ रिएक्शन करके क्या बना रहा है, C H three C triple bond C H बना रहा है। इसकी रिएक्शंस, इसकी रिएक्शंस एच जी प्लस टू एच प्लस के साथ करवाएँगे तो हाइड्रेशन हो जाएगा। हाइड्रेशन होके इनॉल फॉर्म बनेगी, तुरंत कीटो फॉर्म में कन्वर्ट हो जाएगा और ये वाला प्रोडक्ट अपने को मिल जाएगा C double bond O C H three, acetone as a product मिलेगा। यहां जो अपने पास एफिशिएंसी गिवन है वो कितने परसेंट एफिशिएंसी गिवन है? हंड्रेड परसेंट एफिशिएंसी गिवन है। इसकी रिएक्शंस बेरियम हाइड्रोक्साइड के साथ होती है, इसकी रिएक्शंस बेरियम हाइड्रोक्साइड के साथ होती है। बेरियम हाइड्रोक्साइड बेस हो गया, बेसिक मीडियाज में एसीटोन एल्डोल कंडेंसेशन दे देगा और एल्डोल कंडेंसेशन का प्रोडक्ट अपने पास मिलेगा C H three C C H three double bond C H C double bond और C H three. Aldol condensation का प्रोडक्ट हमें ये वाला मिल जाएगा। अब इसकी रिएक्शंस NaOCl के साथ करवा रहे हैं विथ the, इस रिएक्शन की एफिशिएंसी कितनी है? अस्सी परसेंट एफिशिएंसी है। इस रिएक्शन की एफिशिएंसी भी कितनी होगी? अस्सी परसेंट एफिशिएंसी होगी। अस्सी परसेंट एफिशिएंसी के साथ प्रोडक्ट बना रहा है, तो एक प्रोडक्ट तो हमारे पास बन जाएगा। कौन सी रिएक्शंस होगी डियर स्टूडेंट्स? हैलोफॉर्म रिएक्शंस होगी। तो एक प्रोडक्ट तो हमारे पास बन जाएगा C H three C C H three double bond C H और सी ओ ओ एच बन जाएगा। एक प्रोडक्ट तो हमारे पास बन जाएगा और एक सेकेंडरी प्रोडक्ट अपने पास बन जाएगा सी एच सी एल थ्री। दोनों प्रोडक्ट में से जो बेयर रिएजेंट को डीकलराइज करेगा, बेयर्स रिएजेंट को multiple bond, carbon carbon multiple bond, test of unsaturation होता है, तो ये प्रोडक्ट बेयर्स रिएजेंट को क्या करेगा? डीकलराइज करेगा। तो हमें इसकी अमाउंट पूछी है कि इसकी अमाउंट हमें कितनी मिलेगी। डियर स्टूडेंट्स, इसका जीरो पॉइंट वन मोल है, इसका जीरो पॉइंट वन मोल है, तो हमारे पास इसका भी कितना मिलेगा? जीरो पॉइंट वन मोल मिलेगा विथ the hundred percent of efficiency. लेकिन नेक्स्ट हमारे पास कीटोन के टू मॉलिक्यूल्स टू मोल रिएक्ट करेंगे और टू मोल रिएक्ट करके ये प्रोडक्ट बनाएँगे, तो क्या हो जाएगा? One by two of one by two of zero point one mole का एटी परसेंट मिलेगा। ये क्या मिलेगा? जीरो पॉइंट वन मोल का एटी परसेंट मिलेगा। यहां हमें सेम मोल ऑब्टेन होंगे, लेकिन इस स्टेप की एफिशिएंसी कितनी होगी? एटी परसेंट डियर स्टूडेंट्स। तो हमारे पास यहां भी one by two into 0.1 इसका 80% मिल रहा था। अब हमें इसका भी कितना मिल जाएगा, 80% मिल जाएगा। 80 डिवाइडेड बाय 100, 80 डिवाइडेड बाय 100। यहां से हम चेक करते हैं तो ये जो मोल हमें ऑब्टेन होंगे, ये मोल कितने ऑब्टेन होंगे, 0 0, और 2 से इसे कैंसिल आउट किया तो 0.032 मोल हमें ऑब्टेन हो गए, 0.032। और इसका मोलर मास अगर अपन देखते हैं तो इसका मोलर मास कितना हो गया, 100 हो गया। अगर इसका मोलर मास 100 हो गया तो इसका मास कितना ऑब्टेन हो जाएगा, मास हमें ऑब्टेन हो जाएगा जीरो, मास हमें ऑब्टेन हो जाएगा थ्री पॉइंट, मास ऑब्टेन हो जाएगा 3.2 ग्राम हमें ऑब्टेन हो जाएगा, 3.2 ग्राम ऑब्टेन हो जाएगा। ओके, चेक कीजिएगा डियर स्टूडेंट्स, 3.2 ग्राम मास का ऑब्टेन हो जाएगा। तो हम बोल सकते हैं जो इसका आंसर रहेगा वो कितना रह जाएगा, आंसर अपने पास 3.2 ग्राम इसका आंसर हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट पैराग्राफ 2 डिस्कस करते हैं डियर स्टूडेंट्स। पैराग्राफ 2 है for the reaction X solid equal to Y solid और Z gas, a plot in the L N P Z upon P naught versus T की power 4 by T given below. PZ is the pressure of the Z and temperature T, P naught equal to 1 bar. ये ग्राफ प्लॉट किया गया है L N P Z upon P naught के between, given the L N K D1 upon dt is equal to minus delta H upon R, where the equilibrium constant K is equal to PZ upon P naught. The gas constant R equal to 8.314. Okay dear students, तो value of the standard enthalpy delta H naught in kilojoule per mole for the given reactions. ये एक रिएक्शंस है जिसमें ग्राफ प्लॉट किया गया है और इस ग्राफ से हमें डेल्टा एच नॉट की वैल्यू कैलकुलेट करनी है। Dear student, delta H naught की वैल्यू कैलकुलेट करते हैं तो देखना डेल्टा एच नॉट अपने पास X solid equal to Y solid plus Z gas अपने पास गिवन है। इसके लिए केपी भी अपने पास गिवन है PZ upon P naught, there is P naught equal to 1 bar. Dear students, हम जानते हैं delta G equal to delta G naught equal to delta H naught minus T delta H naught होता है। Delta G equal to minus R T L N K minus R T L N K is equal to delta H naught minus T delta S naught. इसे हम सोल्व कर रहे हैं तो L N K is equal to अपने पास आ गया minus delta H naught upon R T plus delta S naught upon R, ये अपने पास आ गया। अगर इस ग्राफ को देखें तो ये हो गया अपने पास y is equal to m x plus c का कर्व आ गया, y is equal to m x plus c का कर्व आ गया। यहां से जो अपने पास स्लोप को रिप्रेजेंट कर रहा है delta H naught upon R represent कर रहा है। तो dear students minus delta H naught upon R into ten to power minus four, क्योंकि जो ग्राफ में टेन टू पावर फोर के टर्म में है ये स्लोप को रिप्रेजेंट कर रहा है। ग्राफ से अगर हम स्लोप को चेक करते हैं, ग्राफ से हम स्लोप को चेक करते हैं, ग्राफ से अगर हम स्लोप को चेक करते हैं तो देखना ये ग्राफ से अपने पास स्लोप हो गया और स्लोप की जो वैल्यू है वो हम पुटअप कर देते हैं वहां पे, तो देखना कितनी वैल्यू आती है। ग्राफ के लिए हमने स्लोप में वैल्यू पुटअप की तो ये हो गया अपने पास minus seven minus of minus three upon twelve minus ten. यहां से अपने पास minus delta H naught upon R into ten to power minus four equal to, graph का स्लोप कितना आ गया, माइनस टू आ गया। तो delta H naught upon delta H naught equal to आ गया two R into ten to power four हो गया। तो delta H naught equal to अपने पास हो गया two into eight point three one four into ten to power four. इसे हम सोल्व करके लिख देते हैं तो delta H naught equal to हो गया अपने पास 166.28 किलो जूल, 166.28 किलो जूल अपने पास आंसर आ जाएगा किलो जूल पर मोल के टर्म में। और हमें क्वेश्चंस में पूछा क्या है, यही डेल्टा एच नोट की वैल्यू अपने को, डेल्टा एच नोट की वैल्यू हम लोगों को पूछी है। तो डेल्टा एच नोट कितना आ गया, 166.28 किलो जूल अपने पास आंसर आ रहा है। देखना 166.28 किलो जूल अपने पास आंसर आ गया, ग्राफ से इसे सोल्व किया। ओके डियर स्टूडेंट्स, नेक्स्ट इसी पैराग्राफ में हमें पूछा है value of the delta S naught for the given reactions at 1000 kelvin. 1000 kelvin पे हमें डेल्टा एस की वैल्यू कैलकुलेट करना है। सो सिंपल, हमने अभी अभी डिस्कशन किया है, अभी अभी डिस्कशन किया है कि डेल्टा L N K is equal to minus delta H naught upon R T plus delta S naught upon R. अगर ग्राफ के स्लोप से रिलेटेड बात करें तो y is equal to m x plus c का कर्व हो गया। अगर स्लोप से रिलेटेड हम बात करते हैं तो देखना स्लोप से रिलेटेड अगर 3 का स्लोप हम कैलकुलेट करते हैं तो स्लोप से रिलेटेड बात करके देखते हैं तो देखना dear students y is equal to अपने पास हो गया minus three, y equal to minus three हो गया, x equal to slope कितना आया था minus two into ten to power four divided by thousand, T को थाउजेंड के टर्म में लिखा, प्लस सी, तो minus three is equal to अपने पास थ्री कैंसिल हो गया तो पावर वन रही, ये हो गया माइनस ट्वेंटी प्लस सी, यहां पे c is equal to अपने पास आ गया 17। मींस जो अपने पास delta S naught upon R की जो वैल्यू है वो 17 पुटअप कर देंगे। ये delta S naught upon R equal to कितना हो गया 17 हो गया। तो delta S naught equal to 17 into 8.314, इसे हम सोल्व करते हैं तो delta S naught equal to one forty one point one forty one point three four अपने पास आंसर आ जाएगा जूल पर मोल में। डियर स्टूडेंट्स, इस क्वेश्चन में अपने से पूछा है डेल्टा एस नोट की वैल्यू, तो ये वैल्यू अपने पास कितनी हो जाएगी 1, अपने पास ये वैल्यू हो जाएगी 131.4, ये वैल्यू अपने पास आ गई। तो हम बोल सकते हैं 141.34 जूल पर केल्विन पर मोल। Okay dear students, next question discuss करते हैं। डियर स्टूडेंट्स, पैराग्राफ थर्ड सोल्व करते हैं। Boiling point of water in 0.1 M, in 0.1 M molar silver nitrate solution A is X degree centigrade. In the solution A, an equal volume of the 0.1 molar aqueous solution of the barium chloride solution is added to make a new solution. B, the difference in the boiling point of water in two solution A and B is Y into 10 to power minus 2 degree centigrade. Assume the density of the solution A and B are same and the water and solution salt dissociate completely. जितने भी आयन है वो कंप्लीटली डिसोसिएट हो रहे हैं। मोलल एलिवेशन कांस्टेंट अपने पास गिवन है। तो डियर स्टूडेंट्स, पहला अपने को question the value of the x. Dear students, <clears throat> delta Delta TB is equal to, delta TB is equal to KB into I into molality होता है, जहाँ आई क्या होता है, वॉन्ट हॉफ फैक्टर है। पहले सॉल्यूशन में अपने पास सिल्वर नाइट्रेट सॉल्यूशन है, AgNO3 solution है, ये AgNO3 अपने पास Ag plus, Ag plus plus NO3 minus में डिसोसिएट होगा, Ag plus और NO3 minus में डिसोसिएट होगा तो I की वैल्यू कितनी हो जाएगी, 2 हो जाएगी, क्योंकि ये कितने आयन प्रोड्यूस करेगा, 2 आयन प्रोड्यूस करेगा। तो delta TB equal to KB की वैल्यू अपने पास गिवन है 0.5, I की वैल्यू अपने पास हो गई 2, मोलैलिटी अपने पास हो गई 0.1 मोलल सॉल्यूशन अपने पास गिवन है। तो डेल्टा टीबी अपने पास आ जाएगा, वो आ जाएगा 0.1। तो boiling point of the solution, boiling point of the solution T A equal to हो जाएगा अपने पास 100.1 डिग्री सेंटीग्रेड। तो आंसर कितना हो जाएगा, 100.1 डिग्री सेंटीग्रेड। आंसर हो जाएगा 100.1 डिग्री सेंटीग्रेड। ओके डी स्टूडेंट्स, इसी में नेक्स्ट क्वेश्चन हम डिस्कस करते हैं। जो सॉल्यूशन है उसमें इक्वल वॉल्यूम किसका ऐड कर दिया, बेरियम क्लोराइड का ऐड कर दिया। तो डियर स्टूडेंट्स, AgNO3 silver nitrate है, AgNO3 ये बेरियम क्लोराइड के साथ रिएक्शंस करेगा, BaCl2 के साथ रिएक्शंस करेगा तो 2AgCl बना देगा। AgCl क्या हो जाएगा, प्रेसिपिटेट हो जाएगा, प्लस क्या बन जाएगा, BaNO3 का होल ट्वाइस बन जाएगा, BaNO3 का होल ट्वाइस बन जाएगा। डियर स्टूडेंट्स, पहले 0.1 M है और इसका कितना है, पॉइंट वी मान लेते हैं, इक्वल वॉल्यूम है। इसका भी 0.1 M लिया और इक्वल वॉल्यूम इसने मिक्स्ड कर दिया। तो इनिशियल अपने पास, इनिशियल अपने पास कितना हो गया, ये 0 हो गया और ये 0 हो गया। फाइनल जब अपने पास प्रोडक्ट बन जाएगा तो ये अपने पास 0 हो गया, ये 0.05 वी हो गया, ये 0.1 वी हो गया और ये 0.05 वी हो गया। ये प्रेसिपिटेट हो गया, जो प्रेसिपिटेट हो गया वो कोलिगेटिव प्रॉपर्टी में इन्वॉल्व नहीं होगा। तो अपने पास टू सॉल्ट हो गए, एक तो बेरियम क्लोराइड हो गया और एक बेरियम नाइट्रेट हो गया। अगर इसके लिए हम colligative property delta, TB is equal to KB into I one M one plus I two M two, इसे हम लोग लिखते हैं। तो डेल्टा टीबी इक्वल टू अपने पास केबी हो जाएगा, I one की वैल्यू थ्री, ये एम वन कितना है, एम वन पुटअप करना है, तो ये तो अपने पास मोल हो गए zero point zero five V upon total volume two V हो गया, प्लस ये अपने पास two into zero point three into zero point zero five V upon ये भी कितना हो जाएगा, टू we हो जाएगा। इसे अपन सोल्व करेंगे, डेल्टा टीबी इक्वल टू अपने पास केबी की वैल्यू zero point five into two V से वी क्या हो गया, कैंसिल आउट हो गया, तो अपने पास three into zero point zero five आ गया। इसे हमने सोल्व किया तो delta TB is equal to अपने पास आ गया zero point zero seven five हो गया। तो टीबी सॉल्यूशन का जो अपने पास बॉइलिंग पॉइंट आ जाएगा वो hundred point zero point zero seven five degree centigrade आ जाएगा। अगर इस सॉल्यूशन में आप लोग <clears throat> इस सॉल्यूशन में आप लोग दोनों को माइनस कर देते हैं, टी ए माइनस टी बी, तो ये हो गया hundred point one minus hundred point zero seven five, तो यहां से अपने पास ये वैल्यू आ जाएगी two point five into ten to power minus two. तो अपने पास जो y की वैल्यू आ रही है, y की वैल्यू, ये y की वैल्यू कितनी आ जाएगी, टू पॉइंट फाइव आ जाएगी। Okay dear students,
Section third multiple choice की प्रॉब्लम से, जिसके अंदर इलेवेंथ प्रॉब्लम देखिए, आपको क्या कह रहा है कि डी ग्लूकोज की रिएक्शन कौन HNO3 के साथ रिएक्शन कराओगे तो आपके पास प्लस 52.7 डिग्री का प्रोडक्ट मिल जाता है। The compound which on treatment with HNO3 will give the product having the degree of rotation इतना। तो सबसे पहले ये वाला कंपाउंड बने दी, जब आप HNO3 के साथ रिएक्शन कराओगे तो HNO3 के साथ रिएक्शन कराओगे तो ये वाला एल्डिहाइड वाला ग्रुप और 1 डिग्री अल्कोहल वाला ग्रुप दोनों ऑक्सीडाइज हो जाएगा कार्बोक्सिलिक एसिड में। तो यहाँ पे आपके पास क्या आएगा COH, और इस जगह पे भी COH, यहाँ पे OH H, OH H, H OH, और यहाँ पे क्या आएगा OH H, ठीक है। ये वाला plus seventy two point, plus fifty two point seven degree rotation show कर रहा है। अब इन्होंने ये कह रहा है कि आपको प्रोडक्ट जो बन रहा है इसके अंदर से इसके जो भी HNO3 के साथ रिएक्शन कराने पे प्रोडक्ट जो मिलना चाहिए माइनस फिफ्टी टू पॉइंट सेवन degree का, अ, रोटेशन शो करना चाहिए। और जाहिर सी बात है अगर ये प्लस fifty two point seven degree का रोटेशन शो कर रहा है तो इसकी जो मिरर इमेज होगी, इसका जो एनेंशियोमर होगा वो आपके पास क्या होगा, माइनस का रोटेशन शो करेगा। तो अब इसका मिरर इमेज आपके पास क्या है, यहाँ पे COH, इस जगह पे COH, यहाँ पे OH, OH और यहाँ पे HOH, इस जगह पे H, इधर OH, इधर HH। मतलब ये वाला जो है रोटेशन कितना शो करेगा, आपके पास minus fifty two point seven, minus fifty two point seven degree का रोटेशन शो करेगा ये वाला कंपाउंड। अब आपको ये बताना है इस कंपाउंड के बारे में, आपके पास ये जितने भी चार ऑप्शन दे रखे हैं, इन चारों ऑप्शन के अंदर वो वाले बताने हैं जिसकी रिएक्शन कराने पर कॉन्क एच थ्री या फिर एच थ्री के साथ रिएक्शन कराने पर आपके पास प्रोडक्ट ये वाला मिलना चाहिए, ऐसा प्रोडक्ट मिलना चाहिए, ऐसा आपको पूछा गया। तो सबसे पहले अगर मैं बात करूं, इसका अगर आप ऑक्सीडेशन कराओ तो इसका ऑक्सीडेशन कराओगे तो ये वाला सीओएच में कन्वर्ट हो जाएगा और ये वाला भी आपके पास क्या होगा, सीओएच में। क्या ये वाला जो आ रहा है वो इससे मैच कर रहा है क्या? देखो OH OH यहाँ पे आ रहे हैं, लेकिन ये वाला ऐसा नहीं है, तो ये वाला आपका मैच नहीं कर पाएगा, ठीक है ना। आगे देखिए, इसको देखिए, अगर मैं ये वाला लेता हूं तो ये वाला सीओएच है और ये भी क्या आएगा, सीओएच। इसमें एच है वो ऑपोजिट मारे, इसमें एच एच सेम मारे, तो ऐसा कभी नहीं हो सकता, तो ए एंड बी आपका वैसे भी नहीं हो सकता। इसको देखिए, यहाँ पे जरा ध्यान दीजिए, यहाँ पे इसका ऑक्सीडेशन करूंगा तो क्या होगा, सीओएच, और इसका ऑक्सीडेशन करूंगा तो क्या आएगा, सीओएच आएगा, ठीक है ना। अब देखो यहाँ पे एच एच आ रहा है, यहाँ पे OH एच आ रहा है, तो ये वाला एग्जैक्टली मैच कर रहा है, इसका मतलब आंसर सी होगा। फोर्थ वाले ऑप्शन को देखिए, फोर्थ वाले में ऑक्सीडेशन कराने पर यहाँ पे क्या आएगा, सीओएच, और यहाँ पे क्या आएगा, सीओएच। अब देखो इसको अगर पलट लेते हो ना, तो पलट लेने पे ध्यान रखना कि सबसे नीचे वाला जो सीओएच है वो ऊपर की तरफ आएगा और ये इधर की तरफ आएगा, ये वाला ऊपर। अब मैं ये जो नीचे वाला आ रहा है ना, जो इधर राइट साइड में होगा ऊपर जाएगा तो इधर की तरफ क्या आएगा, लेफ्ट साइड में। इधर OH इधर आ रहा है तो यहाँ पे OH इधर आएगा, इधर वाला OH है कहां पर, यहाँ पे इधर वाला OH है वो आपके पास क्या आ रहा है, एक तरह से नीचे से स्टार्ट करिए, हमने पलटा तो ये वाला तो हमने यहाँ पे लिख लिया, दूसरे वाला ये वाला हो गया, तीसरे वाला OH आपके पास किधर की तरफ राइट में, तो इस तरफ लेफ्ट में आएगा, इस तरफ भी आपके पास क्या आएगा लेफ्ट में, तो यहाँ पे H H बना दोगे तो ये वाला भी आपके पास एग्जैक्टली इसके साथ क्या करेगा, मैच करेगा। इसका मतलब आपका डी वाला ऑप्शन भी सही होगा। इसका ज्यादा proper answer C and D दोनों आ जाएंगे, ठीक है। नेक्स्ट देखिए अगला प्रॉब्लम क्या कह रहा है, आपको पूछा गया गया है कि the reaction Q with pH S minus Na plus yield an organic compound, जिसमें मेजर प्रोडक्ट बनना है, that give positive Carey's test on treatment with NaO2 followed by addition of BaCl2। मतलब एक तरह से केरियस टेस्ट हेलोजन्स के लिए होता है। तो सबसे पहले यहाँ पे मैं करता हूँ एक ही reaction pH, S minus Na plus के साथ रिएक्शन कराऊं तो देखो यहाँ पे ArSN2 mechanism follow हो जाएगा। ArSN2 mechanism तभी फॉलो होगा जब आपके पास क्या हो, ऑर्थो एड या फिर पैरा पे इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप प्रेजेंट होना चाहिए। इसमें दोनों के केस में इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप है तो यहाँ पे ArSN2 mechanism follow हो जाएगा। तो इसका मतलब क्या होगा, यहाँ पे आपके पास SPH आ जाएगा और यहाँ पे क्या आएगा, NO2 आएगा और यहाँ पे आपके पास NO2 आएगा, प्लस साथ में यहाँ पे F minus निकल जाएगा और F minus निकल जाएगा, इसका मतलब हैलाइड आयन यहाँ पे फ्री है, हैलाइड आयन फ्री है, इसका मतलब ये वाला आपके पास केरियस टेस्ट दे देगा। सेकंड, सेकेंड में देखो NO2 group तो आ रहे हैं लेकिन हेलोजन के मुकाबले में क्या नहीं आ रहे, ऑर्थो एंड पैरा पोजिशन पे नहीं आ रहे, ऑर्थो एंड पैरा पोजिशन पे नहीं आ रहे, इसका मतलब A R S N two mechanism follow नहीं होगा, A R S N two mechanism follow नहीं, इसका मतलब ये वाली रिएक्शन नहीं करानी। थर्ड वाला देखिए, थर्ड वाले केस में भी इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप कहां पे आ रहा है, और मेटा पोजिशन पर आ रहा है, और मेटा पोजिशन पर आ रहा है तो मेटा पोजिशन वाला केस कंसिडर नहीं कर पाओगे, A R S N two mechanism follow नहीं हो पाएगा। फोर्थ वाले केस में देखो यहाँ पे कोई डबल बॉन्ड कैरेक्टर है नहीं, और अगर डबल बॉन्ड कैरेक्टर नहीं है तो इसका मतलब केवल नॉर्मल आपको क्या करानी है, SN2 reaction करानी है। SN2 की रिएक्शन की रिएक्टिविटी जो है वो AR SN2 से वैसे भी ज्यादा होती है, तो PH S minus Na plus के साथ रिएक्शन करोगे, यहाँ पे SN2 mechanism follow करेगा, तो यहाँ पे जो प्रोडक्ट बनेगा वो यहाँ पे NO2 S M E, यहाँ पे आपके पास SCH3 plus साथ में Cl minus, Cl minus ion free है, इसका मतलब क्या होगा, कैरियस टेस्ट दे देगा। तो ये सभी आप में एक तो फर्स्ट वाला और एक आपका लास्ट वाला कैरियस टेस्ट दे देगा, क्योंकि इसके अंदर, अ, फ्लोराइड आयन और हैलाइड आयन आपके पास क्या हो जाएंगे, फ्री हो जाएंगे। इसका आंसर ए एंड डी आएगा।
हाँ डियर स्टूडेंट्स, क्वेश्चन नंबर 13 डिस्कस करते हैं। मोर देन वन करेक्ट है। The correct statement related to the colloidal solutions are, colloidal solutions are related correct statement हमें डिस्कस करने हैं। The process of the precipitating colloidal sol by an electrolyte is called peptization. नहीं, कोलॉइडल सॉल्यूशन का जो प्रेसिपिटेशन है उसे हम क्या कहते हैं, कोगुलेशन कहते हैं, not peptization. तो कोलॉइडल सॉल्यूशन के फॉर्मेशन का मेथड होता है। तो ये स्टेटमेंट क्या हो जाएगा, रॉन्ग स्टेटमेंट हो जाएगा, statement wrong. Colloidal solution are freeze at the higher temperature in the true solutions. अगर कोलॉइडल सॉल्यूशन और ट्रू सॉल्यूशंस को कंपेयर करते हैं और कंसंट्रेशन क्या होगी, सेम होगी। अगर कंसंट्रेशन सेम होगी तो हम कहते हैं colloidal solution delta TF is equal to KF into I into molality. अगर कंसंट्रेशन सेम है तो दोनों का आई क्या होता है, डिफरेंट होता है कोलॉइडल सॉल्यूशन में, और इसका मोलर मास भी क्या हो जाता है, मोलर मास यहां ज्यादा होता है कोलॉइडल सॉल्यूशन पे। तो फ्रीजिंग पॉइंट में डिप्रेशन क्या रहेगा, कम रहेगा। फ्रीजिंग पॉइंट पे डिप्रेशन कम रहेगा तो हायर टेम्परेचर पे फ्रीज होगा। ओके, तो ये स्टेटमेंट क्या हो गया, सही हो गया। Surfactant form a micelle about the critical micelle concentration and depend on the temperature. बिल्कुल जो सरफेक्टेंट होते हैं, जो सरफेक्टेंट वो मिसेल का फॉर्मेशन एक निश्चित कंसंट्रेशन, सर्टेन कंसंट्रेशन के अबाउ ही करते हैं, उसे हम सीएमसी कहते हैं। और जो एक टेम्परेचर होता है उसे हम क्या कहते हैं, क्राफ्ट टेम्परेचर कहते हैं। तो क्राफ्ट टेम्परेचर से ज्यादा टेम्परेचर पे क्या होता है, मिसेल का फॉर्मेशन होता है। तो ये स्टेटमेंट क्या हो गया, करेक्ट स्टेटमेंट हो गया। Micelles are the macromolecular colloids, no, micelles कैसे होते हैं, एसोसिएट कोलॉइड्स होते हैं। तो स्टेटमेंट क्या हो गया, रॉन्ग स्टेटमेंट हो गया। तो अपने पास बी और सी स्टेटमेंट क्या हो जाएँगे, करेक्ट स्टेटमेंट हो जाएँगे। Okay dear students, next 14 questions discuss करते हैं। An ideal gas undergoes a reversible isothermal expansion from state first to second. State first to second में रिवर्सिबल आइसोथर्मल एक्सपांशन हो रहा है। रिवर्सिबल आइसोथर्मल एक्सपांशन का मतलब क्या रहेगा, टेम्परेचर कांस्टेंट रहेगा। तो स्टेप फर्स्ट टू सेकंड अगर हम जाते हैं तो टेम्परेचर क्या रहना चाहिए, टी क्या रहना चाहिए, कांस्टेंट रहना चाहिए, कांस्टेंट रहना चाहिए। और स्टेप सेकंड की adiabatic expansion from state second to third, state second to third adiabatic होना चाहिए। तो सेकंड टू थर्ड अगर एडियाबेटिक एक्सपांशन होता है तो एडियाबेटिक एक्सपांशन में अपने पास डेल्टा एस क्या होना चाहिए, जीरो होना चाहिए। ऐसे जो ग्राफ प्रूव करेंगे वो ग्राफ क्या हो जाएँगे, करेक्ट हो जाएँगे। तो देखते हैं फर्स्ट वाले में, फर्स्ट वाला पी और वी के बिटवीन ग्राफ है, जो आइसोथर्मल ग्राफ है, टेम्परेचर क्या रह रहा है, कांस्टेंट रह रहा है। सेकंड क्या हो गया, followed by the adiabatic process, क्योंकि इसका स्लोप क्या है, गामा टाइम ज्यादा है। तो फर्स्ट वाला स्टेटमेंट क्या हो जाएगा, करेक्ट ग्राफ हो जाएगा। सेकंड की बात करते हैं तो बी फर्स्ट से सेकंड टेम्परेचर क्या रह रहा है, कांस्टेंट रह रहा है, टेम्परेचर कांस्टेंट है तो ये first to second isothermal graph को बता रहा है। एंड सेकंड टू थर्ड इसका ग्राफ स्लोप गामा टाइम्स ज्यादा है और कैसा है, एडियाबेटिक स्लोप है। तो ये वाला स्टेटमेंट भी क्या हो गया, करेक्ट हो गया। थर्ड की बात करते हैं तो फर्स्ट वाला कैसा हो गया, एंथैल्पी क्या रह रही है, कांस्टेंट रह रही है, एंथैल्पी कांस्टेंट रह रही है, it means graph कैसा हो गया, टी कांस्टेंट टी हो गया, T delta T equal to क्या हो गया, जीरो हो गया, टी क्या हो गया, कांस्टेंट। लेकिन थर्ड टू सेकंड एंट्रोपी क्या हो रही है, डिक्रीज हो रही है, एंट्रोपी डिक्रीज हो रही है तो ये एडियाबेटिक ग्राफ नहीं हो सकता है, तो एडियाबेटिक नहीं हो सकता, तो ये वाला क्या हो गया, अपने को सही रिप्रेजेंट नहीं कर रहा है कर्व के अकॉर्डिंग। और फोर्थ वाले को डिस्कस करते हैं तो फर्स्ट टू सेकंड कैसा हो गया, आइसोथर्मल, टी क्या रह रहा है, कांस्टेंट रह रहा है, और सेकंड टू थर्ड एंट्रोपी क्या रह रही है, कांस्टेंट रह रही है, तो यहां एंट्रोपी, एंट्रोपी क्या रह रही है, कांस्टेंट रह रही है, तो कैसा प्रोसेस है, एडियाबेटिक प्रोसेस है, एडियाबेटिक प्रोसेस है। तो ये ग्राफ भी क्या हो गया, करेक्ट हो गया। तो कौन कौन से ऑप्शन करेक्ट हो जाएँगे, A B and D option correct हो जाएँगे। Okay dear students,
The correct statement related to the metal extraction process is are.
मतलब यहाँ पर एक से ज्यादा करेक्ट हो सकते हैं। तो पहला ये a mixture of PbS, lead sulphide और लेड ऑक्साइड दे रखा है, ये अंडरगो सेल्फ रिडक्शन, ये सेल्फ रिडक्शन में पीबीओ और SO2 बनाते हैं, बिल्कुल इनमें सेल्फ रिडक्शन हो जाता है। पीबीएस है वो आपका पीबीओ से रिएक्शन कर लेगा, तो आपका क्या बन जाएगा, three PB plus SO2 आपका यहाँ से बन जाएगा, ऑटो रिडक्शन हो जाता है। तो ये वाला स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। फिर कह रहा है in extraction process of copper from copper pyrite silica is added to produce copper silicate. ये कह रहा है कि जो आपका कॉपर होता है वो SiO2 के साथ निकल करके CuSI3 copper silicate निकलता है। कॉपर तो अपने को बनाना ही है, तो इंप्योरिटी थोड़ी है कॉपर, इसको नहीं निकालना यहाँ पे। इसके अंदर क्या होता है, जो आपका फेरस ऑक्साइड होता है वो इंप्योरिटी के रूप में सिलिका के साथ निकल जाता है, स्लैग बनता है ना FeSi3, ये जाएगा आपका। तो ये आपका इनकरेक्ट स्टेटमेंट हो गया। फिर आपका कह रहा है पार्शियल ऑक्सीडेशन ऑफ सल्फाइड और copper by roasting following the self reduction produce blister copper. बिल्कुल ये कह रहा है सल्फाइड और का जब ये लो आपका सल्फाइड और है और टू पार्शियल रोस्टिंग कराओ तो आपका क्या बनेगा, C U two O plus S O two. फिर आपका ये और ये आपस में रिएक्शन कर लेंगे तो आपका यहाँ पे क्या बनेगा, C U two S plus two C U two O. तो यहाँ से क्या बन जाएगा, six C U plus S O two, blister copper आपका यहाँ से बन जाएगा, राइट। तो आपका ये भी सही हो गया। फिर आपका कह रहा है in cyanide process zinc powder is utilise to precipitate gold from, हाँ बिल्कुल ये सही बात है। जैसे ही आप इसमें जिंक पीस डालोगे तो ए यू पी पी टी की फॉर्म में आ जाएगा और प्योर आएगा, और इसको डिस्प्लेस करके आपका यहाँ पे जो कॉम्प्लेक्स बनेगा वो N A two Z N C N four water soluble complex आपका यहाँ से बन जाएगा। तो प्रिसिपिटेट में ये मिल जाएगा, फिल्ट्रेट करके निकाल लेते हैं अपन, है ना। तो इसमें डी सही है, तो आपका करेक्ट आंसर हो गया S C D. Clear. Next question की बात करते हैं हम। ये भी अच्छा क्वेश्चन था। A mixture of two salt is used to prepare a solution S which gives the following result. ये सॉल्यूशन एस है, अकेला नहीं है, मिक्सचर है दो सॉल्ट का। और ये कह रहा है कि अगर इसमें डाइल्यूट HCl डालते हैं तो white precipitate only, only white precipitate आनी चाहिए, और अगर डाइल्यूट NaOH मिलाते हैं तो भी व्हाइट प्रेसिपिटेट आनी चाहिए। तो पहले ऑप्शन को चेक करते हैं अपन। तो ये आपका पीबी लेड नाइट्रेट, सपोज कीजिए लेड नाइट्रेट है, आप जैसे HCl मिलाओगे तो PbCl2 की व्हाइट प्रेसिपिटेट मिल जाएगी, और अगर NaOH मिलाओगे तो भी लेड हाइड्रोक्साइड की व्हाइट प्रेसिपिटेट आपको यहाँ से मिल जानी है, पीबीओ की फॉर्म में मिल जाएगी आगे, कोई दिक्कत नहीं, व्हाइट प्रेसिपिटेट बनेगी। ऐसे ही जिंक HCl का अटैक करवाओ, ZnCl2 बनेगा, जो आगे जाकर के जिंक हाइड्रोक्साइड के फॉर्म में व्हाइट पीपीटी देता है, क्योंकि वाटर सोल्यूबल है, लेकिन आगे जाके जिंक हाइड्रोक्साइड बनाएगा, वो व्हाइट प्रेसिपिटेट दे देगा, कोई दिक्कत नहीं। NaOH के साथ करवा दो तो यहाँ तो सोचने की जरूरत है नहीं, जिंक हाइड्रोक्साइड की व्हाइट प्रेसिपिटेट आपको यहाँ पे मिल जाएगी। तो एक तो पहला हो गया, फिर वही लेड वाला तो हो ही गया, बिस्मिथ को और चेक कर लेते हैं। तो बिस्मिथ नाइट्रेट है आपका, इसमें अगर HCl मिलाएंगे तो BiCl3, यहाँ पे ये सोल्यूबल भी बनेगा तो व्हाइट प्रेसिपिटेट देगा आगे हाइड्रोक्साइड की फॉर्म में, और अगर NaOH मिला देते हो तो ये आपकी व्हाइट प्रेसिपिटेट यहाँ से मिल जाएगी। क्लियर? तो आपका ये आंसर भी हो गया। यहां से देखें तो ये व्हाइट प्रेसिपिटेट दे देगा, लेकिन यहाँ पे देखो आप AgNO3, AgNO3 में HCl मिलाओगे, AgCl की तो व्हाइट प्रेसिपिटेट आ जाएगी, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन जैसे ही आप इसमें NaOH मिलाओगे तो आपका AgOH बनेगा जो अनस्टेबल होता है, आगे जाके Ag2O में जाएगा, जिसको ब्राउन कलर या ब्लैक पीपीटी आपको यहाँ मिलने वाली है, जबकि अगला कह रहा है यहाँ पे पीपीटी कैसी आनी चाहिए, सिर्फ व्हाइट आनी चाहिए। तो ये गया, किसकी वजह से गया, AgNO3 की वजह से। यहाँ पे मैं बात करूं, ये तो पास है, इसके तो ऑलरेडी अपन डिस्कस कर चुके हैं। इसके अंदर मैं बात करूं तो आप HCl मिलाओगे तो कोई दिक्कत नहीं है, Hg2Cl2 की व्हाइट प्रेसिपिटेट या HgCl2 की व्हाइट डबल है ना, प्लस टू में है, तो ये लो HgCl2 की व्हाइट प्रेसिपिटेट मिल जाएगी। लेकिन अगर जिस, ऐसे ही इसको NaOH में मिलाओगे तो NaOH में मिलाते ही आपका ये जो आगे जाएगा किसमें, HgO में। आप येलो या ब्लैक पीपीटी यहाँ आप इसकी ले सकते हो। रात बात आ गई समझ में? जबकि आपको पीपीटी यहाँ पे सिर्फ कैसी चाहिए थी, व्हाइट चाहिए थी। तो ये भी गया, किसकी वजह से गया, मर्क्यूरिक नाइट्रेट की वजह से गया। तो आपका करेक्ट आंसर कौन सा हो जाएगा, A and B. I hope समझ में आ गई होगी चीजें आपके। ओके,
सेक्शन डी देखो, सेक्शन फोर्थ वाला क्या कह रहा है, फोर्थ वाले ऑप्शन को ध्यान से देखिए, ये वाला यस, इसमें आपके पास इंटीजर टाइप की प्रॉब्लम्स है, इसमें आपको बताना है क्या the maximum number of possible isomer which may form on monobromination of 1 methyl cyclohexane in urine bromine and UV light. आपको प्रॉब्लम क्या पूछा गया है, 1 मिथाइल, ये वाला 1 मिथाइल साइक्लोहेक्स वन इन दे रखा है, इसकी मैं किसके साथ रिएक्शन करूं, B R to UV light के साथ, ठीक है ना। तो ये वाला बेसिकली आपके पास कौन सा फ्री रेडिकल मैकेनिज्म फॉलो करता है, और अगर फ्री रेडिकल मैकेनिज्म फॉलो करेगा तो अल्केन पर फ्री रेडिकल बनाएंगे। अब देखिए फ्री रेडिकल कहां कहां पे पॉसिबल है, इस जगह पे फ्री रेडिकल बना दिया मैंने, फर्स्ट फ्री रेडिकल यहां, ठीक है, सेकंड फ्री रेडिकल सुने, सेकंड फ्री रेडिकल आपने यहाँ पे बना दिया, ठीक है ना। थर्ड वाला फ्री रेडिकल, थर्ड वाला फ्री रेडिकल मैं यहाँ पे बना देता हूँ, ठीक है ना। फोर्थ वाला फ्री रेडिकल देखिए, फोर्थ वाला अपने पास यहाँ पे भी आ सकता है, ठीक है ना। एंड फिफ्थ वाला अपने पास कहाँ पे आ सकता है, इस जगह पे भी आ सकता है, ठीक है ना। ये वाले फ्री रेडिकल। फिर बाद में आपको क्या करना है, अगर कहीं पे रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बन सकता है तो रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनाए। इसका एक रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर ये वाला बन जाएगा, देखिए इसका एक रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर डबल बॉन्ड है, इस जगह पे आएगा। इसका एक रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर यहाँ पे ये वाला बन जाएगा, ठीक है ना, ये वाला बना देता हूं मैं। यहाँ पे आपके पास क्या आएगा, डबल बॉन्ड इस जगह आएगा, और यहाँ पे आपके पास क्या आएगा, फ्री रेडिकल। और इसका एक रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर ये वाला बना सकता हूं मैं। यहाँ पे आपके पास क्या आएगा, एक तरह से ये डबल बॉन्ड है, और यहाँ पे आपके पास इस तरीके से यहाँ पे फ्री रेडिकल। फिर बाद में आपको क्या करना है, फ्री रेडिकल बनाने के बाद में ब्रोमिनेशन कराना है। तो ब्रोमिनेशन में देखो इस जगह पे बी आर आएगा, यहाँ पे भी आपके पास क्या आएगा बी आर, यहाँ पे भी क्या आएगा बी आर, यहाँ पे भी बी आर, और यहाँ पे भी आपके पास क्या आएगा बी आर। आगे देखिए इस जगह पे बी आर आ जाएगा, और इस जगह पे आपके पास बी आर, और इस जगह पे बी आर, ठीक है ना। ये वाले केस आ गए। अब इसमें जो सेम मैच कर रहे हैं उनको आपको क्या कर लेना है, हटा देना। सेम मैच में देखो इसको देखिए आप, ये वाला देखो, ये दोनों आपके पास क्या आ रहे हैं, सेम आ रहे हैं, ठीक है ना। तो सेम आ रहे हैं तो इसका मतलब दो बार इंक्लूड करने की जरूरत नहीं। ये वाला देखो यहाँ पे डबल बॉन्ड, ये भी डबल बॉन्ड, इधर बीच में C S three, C S three, B R, B R, तो सेम आ रहा है, तो इसका मतलब इसको दो बार कंसिडर करने की जरूरत नहीं, एक वाले पार्ट को आप हटा दें। अब आपको स्टीरियो आइसोमर कंसिडर करके टोटल नंबर ऑफ प्रोडक्ट बताना। देखो इसमें कोई कायरल कार्बन तो इसके नंबर ऑफ प्रोडक्ट कितने आएंगे, एक। ध्यान दीजिए इसमें एक कायरल कार्बन है तो इसके कितने आएंगे, दो। इसके भी एक कायरल कार्बन तो इसके कितने आएंगे, दो। इसमें एक कायरल कार्बन है तो इसके प्रोडक्ट होंगे दो। सेम यहाँ पे भी कायरल कार्बन कितना आ रहा है, एक, तो इसका मतलब दो, ठीक है ना। यहाँ पे कायरल कार्बन एक आ रहा है तो इसके भी प्रोडक्ट होंगे दो। यहाँ पे कायरल कार्बन एक आ रहा है तो दो आएंगे, ठीक है ना। तो टोटल प्रोडक्ट जो बनेंगे वो कितने बनेंगे, one two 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 and two. तो टोटल प्रोडक्ट जो आएंगे वो आपके पास कितने आएंगे, थर्टीन। तो इसमें टोटल नंबर ऑफ प्रोडक्ट जो होंगे वो कितने होंगे बेटा, थर्टीन के बराबर आ जाए, ठीक है। एटीन वाला प्रॉब्लम क्या कह रहा है, in the reaction given below total number of atoms having sp2 hybridized hybridization in the major product. आपको बताना है कि जो प्रोडक्ट दे रखे हैं, इस, इसका जो मेजर प्रोडक्ट होगा इसमें total number of sp2 hybridized atom बताना। तो सबसे पहले यहाँ पे क्या कराया, हाइड्रोलाइसिस कराया। जब मैं हाइड्रोलाइसिस कराऊंगा, सॉरी ओजोनालिसिस कराया, तो ओजोनालिसिस में डबल बॉन्ड टूट जाएगा, तो आपके पास इस टाइप का प्रोडक्ट बन जाएगा। यहाँ पे डबल बॉन्ड वो आ गया, यहाँ पे डबल बॉन्ड हो, सेम यहाँ पे भी डबल बॉन्ड हो, यहाँ पे भी डबल बॉन्ड हो आ जाएगा, ठीक है, ये वाला आएगा। फिर बाद में NH2OH के साथ रिएक्शन कराओगे, तो NH2OH के साथ रिएक्शन कराओगे तो यहाँ पे आपके पास क्या होगा, एक तरह से जब भी एल्डिहाइड एंड कीटोन की NH2OH के साथ या फिर NH2R के साथ रिएक्शन कराओगे तो आपको पता है न्यूक्लियोफिलिक एडिशन एलिमिनेशन रिएक्शन होती है, और न्यूक्लियोफिलिक एडिशन एलिमिनेशन रिएक्शन होगी तो डबल बॉन्ड NOH का फॉर्मेशन हो जाएगा। तो सेम यहाँ पे भी ऐसा ही हो जाएगा। तो यहाँ पे मैं NOH डायरेक्ट लिख सकता हूँ, यहाँ पे भी क्या आएगा NOH, यहाँ पे भी क्या आएगा? NaOH, और यहाँ पे भी क्या आएगा? NaOH। आपको पूछा गया क्या है? sp2 hybridized atom. देखो ये वाले कार्बन सभी क्या होंगे? sp3 आएगी, ये वाला कार्बन sp2 होगा भाई, ये वाला sp2, ये भी sp2 होगा, इस जगह पे भी ये वाला कार्बन भी sp2 और ये भी क्या आएगा? sp2। तो चार कार्बन जो होंगे sp2 hybridized होंगे। फिर नाइट्रोजन की बात करें, नाइट्रोजन में एक लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन है, तो स्टेरिक नंबर एक सिग्मा एक सिग्मा, तो टोटल दो सिग्मा हो गया, एक लोन पेयर, तो कितना आएगा? तीन स्टेरिक नंबर, तो इसका हाइब्रिडेशन sp2, तो यहाँ पे चारों नाइट्रोजन का हाइब्रिडेशन स्टेट क्या आएगा? sp2 आएगा, ठीक है ना। तो चार नाइट्रोजन हो गए और चार क्या हो गए? कार्बन। अच्छा ये वाला जो ऑक्सीजन है, ऑक्सीजन के ऊपर यहाँ पे दो लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन, ये रेजोनेंस में आएगा और एक लोन पेयर रेजोनेंस में आएगा, तो मतलब रेजोनेंस वाला जो है हाइब्रिडेशन के अंदर पार्टिसिपेट नहीं करता, तो यहाँ पे भी स्टेरिक नंबर कितना आएगा? तीन, दो तो सिग्मा बॉन्ड हो गई, एक लोन पेयर, तो स्टेरिक नंबर कितना आएगा? तीन, तीन का मतलब हाइब्रिड स्टेट कितनी आएगी? sp2। तो चारों ही ऑक्सीजन, चार ऑक्सीजन जो होंगे वो क्या होंगे? sp2 hybridise, चार नाइट्रोजन होंगे sp2 hybridise और चार कार्बन जो होंगे वो sp2 hybridise. तो total number of sp2 hybridise atom जो होंगे वो कितने होंगे आपके पास? 12 के बराबर आ जाएंगे। तो इसका आंसर कितना आएगा बड़ा? 12 के बराबर।
हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आपका CLC के यूट्यूब चैनल पे। Myself RC Deywal, team chemistry CLC Sikar. हम आपके लिए लेके आए हैं 2021 में जो एडवांस का पेपर हुआ था उसके सेकंड पेपर में ऑर्गेनिक chemistry का जो सॉल्यूशन है वो मैं आपको यहाँ प्रोवाइड करवाऊंगा। तो स्टार्ट करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। जो फर्स्ट क्वेश्चन जो है वो है मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन है। The reaction sequence that would lead to orthoxylene as the major product is are. आपको कुछ रिएक्शंस दी हुई है और इनमें ये पूछा हुआ है कि यहाँ पे ऑर्थोजाइलिन कहाँ बनेगा। तो सबसे पहले रिएक्शन लगाएं, उससे पहले हमें ये पता होना चाहिए कि ऑर्थोजाइलिन होता क्या है। तो ये जो कंपाउंड है CH3 और CH3, this is called orthoxylene. इस कंपाउंड का नाम है ऑर्थोजाइलिन। तो हम एक एक ऑप्शन को चेक कर लेते हैं कहाँ बनेगा कहाँ नहीं बनेगा। तो फर्स्ट रिएक्शन जो है वो इस कंपाउंड की रिएक्शन है, एरोमेटिक एमीन है, और हमें पता है कि ये वाला जो कंपाउंड है वो, ये जो रिएजेंट है वो क्या करता है, डाई एजोटाइजेशन, डाइजोनियम सॉल्ट बनाता है एरोमेटिक एमीन के साथ। नाइट्रस एसिड आपको दिया हुआ है 273 केल्विन या 0 टू 5 डिग्री सेल्सियस पे ये डाइजोनियम सॉल्ट बनाएगा। तो सबसे पहले इस रिएजेंट के साथ रिएक्शन कराऊंगा तो ये कंपाउंड कन्वर्ट हो जाएगा Me और ये N2 plus Cl minus. उसके बाद आपको दिया हुआ है CuCN, तो ये सैंडमायर रिएक्शन हो सक, हो जाएगी, N2 बाहर हो जाएगा और वहां पे क्या सप्लाई हो जाएगा, CN supply हो जाएगा। तो फिर बन जाएगा आपके पास Me और ये C ट्रिपल बॉन्ड N। उसके बाद आपको दिया हुआ है डाइबल, तो डाइबल H. तो डाइबल क्या करेगा, di isobutyl aluminium hydride reducing agent है, तो पहले इस साइनाइड को इमीन में रिड्यूस करेगा, फिर हमें दिया हुआ है हाइड्रोलाइसिस, तो ये कंप्लीटली इमीन का हाइड्रोलाइसिस करके उसको एल्डिहाइड में कन्वर्ट कर देगा। तो इसका मतलब ये हुआ कि यदि मुझे साइनाइड से एल्डिहाइड बनाना है तो डाइबल डाल के हाइड्रोलाइसिस करवा देता हूं। तो ये वाला जो ग्रुप है ना, डाइबल then hydrolysis, ये साइनाइड ग्रुप को CHO में कन्वर्ट कर देगा और यहां बन जाएगा MECO और ये H। इसके बाद आपको दिया है N two H four K O H heat, तो ये सबको पता ही है कि ये वेल नोन रिएक्शन है, एनसीईआरटी रिएक्शन है, N two H four K O H heat, और नाम है इसका वुल्फ किश्नर रिडक्शन। कौन सा रिडक्शन है? Wolff Kishner reduction. और ये वुल्फ किश्नर रिडक्शन जो है वो क्या करेगा, इस CO group को CH2 में रिड्यूस कर देगा और फाइनली जो प्रोडक्ट बन जाएगा आपके पास वो बन जाएगा Me और Me। तो क्या ऑर्थोजाइलिन बना? जी हाँ, इसमें ऑर्थोजाइलिन आपके पास बना है। ऐसे ही हम ऑप्शन चेक करेंगे, सेकंड, सेकंड ऑप्शन को चेक करते हैं। देखें सेकंड ऑप्शन में क्या दिया हुआ है, तो सबसे पहले Br इस मैग्नीशियम के साथ रिएक्ट करेगा, तो पहले बनाएगा Grignard reagent Me Mg Br, ये ग्रिग्नार्ड रिएजेंट बनेगा। फिर उसकी रिएक्शन करवाई है CO2 और हाइड्रोलाइसिस से, तो हमें पता है एडिशन रिएक्शन होगी, और यहाँ पे ये CO2 और ये हाइड्रोलाइसिस, ये रिएक्शन करवाई केवल किससे, मैग्नीशियम से। और उसके बाद यहाँ जो बनेगा, यहाँ पे बन जाएगा COH और यहाँ पे बन जाएगा Me, carboxylic acid में कन्वर्ट हो जाएगा। उसके बाद SOCl2 आपको दिया हुआ है, तो SOCl2 क्या करेगा, OH ग्रुप की जगह क्या सप्लाई कर देगा, Cl supply कर देगा, तो आपके पास कंपाउंड बन जाएगा, वो बन जाएगा MECO और ये Cl। उसके बाद H2PdBSO4, same उसी रिएक्शन में चला गया, H2PdBaSO4, this is called Rosenmund reduction. ये कौन सी रिएक्शन होगी, रोजनमुंड रिडक्शन होगा, जो एसिड हैलाइड को एल्डिहाइड में रिड्यूस कर देगा। और यहां बन जाएगा ये वाला MECO और ये H। उसके बाद डाला हुआ है जिंक अमलगम कंसंट्रेट HCl, तो ये भी आपको सबको पता ही होगा कि ये वेल नोन रिडक्शन है। कौन सा, क्लीमेंसन रिडक्शन है। कौन सा है, क्लीमेंसन रिडक्शन है, जो इस CO group को किसमें कन्वर्ट कर देगा, CH2 में कन्वर्ट कर देगा, तो यहां भी ऑर्थोजाइलिन बन जाएगा। तो A और B आंसर आने वाला है जिसमें ऑर्थोजाइलिन बनेगा। बट हम यहां ये भी देखेंगे कि C और D में क्या बनने वाला है, वो भी हम यहां पे देख लेते हैं। चलो अब मैं C लेता हूं, C लेता हूं तो C में आपको ये वाला दिया हुआ है सबसे पहले, ये Me और ये वाला यहां दिया हुआ है, और इसकी रिएक्शन करवाई है BH3 then H2O2 और NaOH। तो इस ये वेल नोन रिएक्शन है और इस रिएक्शन का नाम है hydroboration oxidation, hydroboration oxidation. Steric hindrance reaction controlled होती है और इसमें, इस रिएक्शन में होता क्या है, एडिशन ऑफ H2O। क्या होता है, एडिशन ऑफ H2O। H2O का क्या होता है, इसमें एडिशन होता है और OH उस डबल बॉन्डेड कार्बन पे जाता है जो स्टेरिक, स्टेरिक हिंड्रेंस जिसके पास मिनिमम है। तो यहाँ पे इस डबल बॉन्ड पे जाएगा या इस डबल बॉन्डेड कार्बन पे जाएगा, तो स्टेरिक हिंड्रेंस इस पे कम है तो इधर तो जाएगा OH और इधर जाएगा H। या फिर हम ऐसे भी बोल सकते हैं डायरेक्ट की OH वहाँ जहाँ भीड़ कम। तो यहाँ पे ये बनेगा Me और ये OH और ये H। उसके बाद PBr3 दिया तो PBr3OH group की जगह क्या सप्लाई करेगा, SN2 mechanism लगेगी और Br supply कर देगा, ये Me और ये Br। फिर आपको दिया हुआ है जिंक डाइल्यूट HCl, तो zinc dilute HCl alkyl halide को हाइड्रोकार्बन में रिड्यूस करता है, हेलोजन की जगह H supply करता है और फाइनली जो प्रोडक्ट बनेगा वो Me और ये इथाइल। तो बना तो हाइड्रोकार्बन ही है बट दूसरे कार्बन पे Me group generate नहीं हुआ, इथाइल ग्रुप जनरेट हो गया इसमें, तो सी आंसर नहीं होगा। नेक्स्ट डी को चेक करते हैं। डी में पहले आपको ये वाला रिएजेंट तो दिया है, वो कैसा है, रिडक्टिव ओजोनोलाइसिस। कौन सा है, रिडक्टिव ओजोनोलाइसिस। तो रिडक्टिव ओजोनोलाइसिस में यहाँ से टूटेगा ऑक्सीजन ऑक्सीजन, तो पहले बनेगा ये वाला, उधर बनेगा COH, इधर बनेगा CH2 और ये COH। उसके बाद N2H4KOH, तो वापस से वही N2H4KOH और ये हीट, वापस से क्या दे दिया, वुल्फ किश्नर दे दिया, रिडक्शन दे दिया, तो ये दोनों ही COCH2 में कन्वर्ट हो जाएँगे, तो यहाँ भी क्या बन जाएगा, इथाइल और इधर मिथाइल, एक तरफ मिथाइल एक इथाइल, तो सी और डी में नहीं बना, केवल किसमें बना है, ए और बी में। तो answer should be A and B. Next, next question है correct option for the following sequence. आपको एक सीक्वेंस दी हुई है और पूछा है मिसिंग रिएजेंट क्या है, जैसे टी क्या है पूछ सकता है, यू क्या है, डब्ल्यू क्या है, क्यू क्या है। तो इसमें जहाँ तक आप कर सको वहाँ तक पहले रिएक्शन करवाओ, उसके बाद हम आइडिया लगाएँगे। तो ये रिएक्शन मैं करवा सकता हूँ KMnO4 KOH heat hydrolysis PHCH3, तो CH3 convert हो जाएगा किसमें, COH में। तो T मेरे पास जो आएगा वो आएगा COH।
उसके बाद इसकी रिएक्शन करवाई है NH3 और हीट से, तो NH3 पहले NH3 से रिएक्शन करेगा तो एसिड बेस रिएक्शन होगी और बनेगा COO minus NH4 plus, और इसको हीट करेगा तो यहां से H2O बाहर होगा और फाइनली जो बनेगा वो बनेगा CONH2। ये वाला जो प्रोडक्ट है वो आपका you product है। अब इसके बाद यहां P में बना सकता हूं, ये फ्री रेडिकल सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन है और P जो कंपाउंड मेरे पास बनेगा वो CH2Br बन जाएगा। ओके, अब मुझे यहां अब इससे आगे पता लगाना है कि कहां क्या रिएक्शन हुई होगी, क्योंकि अब आगे रिएक्शन में नहीं करवा सकता, क्यों क्या है मुझे नहीं पता। तो कैसे अप्रोच करेंगे रिएक्शन पे, वो मेन इंपॉर्टेंट पार्ट है। देखो यहां से फोल स्मेलिंग कंपाउंड बन रहा है और ये स्मेलिंग कंपाउंड और CHCl3 KOH से बना हुआ है। तो ये जो यहां है ना, ये पता लग रहा है ये कौन सा टेस्ट चल रहा है, कार्बिल एमीन टेस्ट। कौन सा टेस्ट चल रहा है, कार्बिल एमीन टेस्ट चल रहा है। और ये फोल स्मेलिंग कंपाउंड जो है ना वो कौन सा है, आइसोसाइनाइड। कौन सा है, आइसोसाइनाइड। तो यहां से कार्बिल एमीन टेस्ट दूंगा तो इसका मतलब डेफिनेटली ये 1 डिग्री एमीन है। ये कैसा होना चाहिए, 1 डिग्री एमीन, एरोमेटिक एमीन होना चाहिए, या क्योंकि एरोमेटिक ही चल रहा है अपने पास। और इससे डायरेक्ट मुझे ये बनाना है तो ऑप्शन को देखता हूं तो मुझे पता है AgCN मुझे काम में लेना पड़ेगा, तो V जो है वो AgCN है और यहां S जो बनेगा ना आपका वो बनेगा CH2 और ये NC। अब ये R से बनाना है, R से बनाना है तो R क्या है आपका, R ये वाला कंपाउंड है CH2 और NH2, ये बनाना है आपको U से, तो W यहां एक रिएजेंट डालना पड़ेगा जो इस CO group को CH2 में रिड्यूस कर दे, तो ये ऐसा कौन है, LiAlH4। तो W आपका LiAlH4 है, ठीक है। V हमने पता V AgCN है। अब इसके बाद ये जो इधर से भी बनाना है तो इस क्यों की रिएक्शन करा दो किससे, AgNO2 से, और उसके बाद इसका क्या करवा दो, रिडक्शन करवा दो, तो क्यों क्या हो गया AgNO2। और इस कंपाउंड का नेम क्या हो गया, इसका नेम क्या हो गया, इस कंपाउंड का नाम हो गया फिनाइल मेथेन एमीन। क्या नाम हो गया, फिनाइल मेथेन एमीन। चलो इस हिसाब से इसका आंसर जो जाएगा वो डी भी जाएगा और सी भी जाएगा। Very simple, all reactions belongs to NCERT.
Third number problem chemical kinetics से आया है। Two x plus y convert हो रहा है पी में, इस रिएक्शन का रेट कांस्टेंट के गिवन है। The rate of the reaction dp by dt is equal to k into x. 2 mole of x are mixed with 1 mole of y to make 1 liter of the solution.
At 50 second 0.5 mole of Y is left in the reaction mixture. The correct statements about the reaction is oblique R. Half life time के बारे में पूछ रहा है। The rate constant at 50 second minus dx by dt and minus dy by dt. देखिएगा आपको रिएक्शन दे रखा है 2x plus y convert हो रहा है P में। इसके लिए अगर अपन बात करें minus one by two d x by d t, it is equal to minus dy by dt, it is equal to dp by dt, it is the average rate, it is equal to k into x. It is the first order reaction with respect to x and zero order with respect to y. अपने पास जब जनरली अपन फर्स्ट ऑर्डर का डेरिवेशन करते हैं और अकेले x को रखते हैं तो उस कंडीशन में अपन minus d x by d t जब भी लिखते हैं तो minus d x by d t जो होगा वो टू के इंटू एक्स के इक्वल हो जाएगा। टू के को मैंने नाम दे दिया k dash into x. Reaction का रेट कांस्टेंट k है, k dash is equal to क्या होगा, टू के होगा। ओके, इनिशियल में आपको बोला जा रहा है it is the 2 mole and it is the 1 mole, t equal to 0 time पे। T equal to 50 second पे आपको ये बोला जा रहा है it is the 0.5, it means 1 minus point five, तो यहाँ पे आएगा 2 minus 1, it is the 1 mole. Initial concentration का हाफ हो गया है इन 50 सेकेंड। इनिशियल कंसेंट्रेशन 2 थी, फाइनल कंसेंट्रेशन 1 हो गई, किस ड्यूरेशन में, 50 सेकेंड में। It means 50 second is the half life time. 1 से 0.5 हो गया, ये भी 50% हो गया। इसका मतलब ये हुआ इनिशियल कंसेंट्रेशन का हाफ हो जाता है उस टाइम पीरियड को, उस टाइम ड्यूरेशन को अपन बोलते हैं half life time. It means half life time T fifty percentage, it is equal to 50 second. ये लीजिएगा टी 50 सेकेंड आ गया। अपन से पूछा रेट कांस्टेंट क्या होगा, तो मैंने कहा रेट कांस्टेंट की अगर अपन बात करें K is equal to 0.693 upon T half होता है। यहां पे मैं बात करूं तो ये K डैश की वैल्यू है, ये इसके किसकी वैल्यू है, K डैश की। K डैश ये है तो K डैश की जगह मैंने लिख दिया 2K, it is the 0.693 upon T half. तो यहां से रेट कांस्टेंट कितना आएगा, rate constant 0.693 upon 2 into half life time 50, it is the 6.93 into ten raise to the power minus three second inverse, ये आ जाएगा। बट आपको जो दे रखा है वो दे रखा है रेट कांस्टेंट 13.86, इसका मतलब ये रॉन्ग है, ये करेक्ट है, ठीक है। फिर आपको कह रहा minus d x by d t कितना होगा 100 सेकेंड पे। अगर मैं बात बोलूं 100 सेकेंड पे तो इसका मतलब दो हाफ लाइफ टाइम हो गई। दो हाफ लाइफ टाइम के बाद में कंसंट्रेशन जो होती है वो वन बाई फोर हो जाती है कि कौन सी रिएक्शन में, फर्स्ट ऑर्डर में, तो ये 1 का आधा हो जाएगा, इट इज द 0.5, ये कितना हो जाएगा 0.5 हो जाएगा।
0.5 minus dx by dt calculate करना है, तो minus dx by dt it is equal to 2k into x, x one है तो ये हो जाएगा 13.86 into ten raise to the power minus three mole per litre per second. Minus का dy by D T आपसे पूछा जा रहा है, माइनस का dy by D T पूछा जा रहा है, वो k into x होगा कहां पे, 100 सेकंड पे। अगर 100 सेकंड पे बात करें, 100 सेकंड पे ये 0.5 बचेगा, माइनस का dy by D T जो आएगा 100 पर वो किसके इक्वल आएगा, वो आएगा k into x के इक्वल आएगा। K कितना है इस रिएक्शन का, 6.93 into ten raise to the power minus three, x hundred second पे 0.5 या वन बाई टू हो जाएगा, 3.46 into ten raise to the power minus three mole per litre per second. ये आ गया। ऑप्शन चेक कर लेते हैं अपन। सेकंड करेक्ट है, 50 सेकंड पे minus d x by d T thirteen point eight six, C भी करेक्ट है, 100 सेकंड पे minus d y by d T three point four six, ये भी करेक्ट है। It means B C and D are correct option, B C and D are correct option. Chemical kinetics का एक अच्छा क्वेश्चन इंट्रोड्यूस करवाया गया जिसमें कोफिशिएंट स्टार्टिंग का 2 रखा गया, जिससे रेट कांस्टेंट जो होगा, रिएक्शन का रेट कांस्टेंट के होता है, के डैश जो होगा वो किसके इक्वल हो जाएगा, टू के के इक्वल हो जाएगा। नेक्स्ट देखिएगा, some standard electrode potential at 298 kelvin are given below. ये आपको कुछ चार स्टैंडर्ड रिडक्शन पोटेंशियल दे रखे, ये सारे साइन हैं, इसके आगे माइनस के हैं, ये साइन यहाँ पे थे माइनस के, ये लीजिए। To a solution containing 0.001 m of X two plus and 0.1 m of Y two plus. ये कह रहा है कि इतनी कंसंट्रेशन एक्स टू प्लस की है एंड 0.1 मोलर जो है वो वाई टू प्लस की है। The metal rods X and Y are inserted and connected by a conducting wire. This resulted in dissolution of X. ये कह रहा है कि मेटल X और Y को एक कंडक्टिंग वायर के थ्रू आपने कनेक्ट कर दिया है और इनके सॉल्यूशन में रखा है, तो ये कह रहा है the resulted in dissolution of X। इसका मतलब X dissolve होके क्या बना रहा है, X2 plus बना रहा है। It means इसका ऑक्सीडेशन हो रहा है, ऑक्सीडेशन हो रहा है, it means ये एनोड की तरह ट्रीट करे। किसकी तरह ट्रीट करे, एनोड की तरह ट्रीट करे। आपको ये ध्यान रखना है, किसकी तरह ट्रीट करना चाहिए, एनोड की तरह, ये आपको ध्यान रखना है। अगर X anode होगा तो Y किसकी तरह ट्रीट करेगा, कैथोड की तरह ट्रीट करेगा। और यहाँ पे एक गैल्वेनिक सेल का फॉर्मेशन हो रहा है, ये मेटल X की रोड है, इसको आपने डिप कर रखा है सॉल्यूशन ऑफ X2 plus में, एक अनदर मेटल की रॉड है, इसको आपने डिप कर रखा है वाई में, ये लीजिए, और एक मेटलिक वायर के थ्रू कनेक्ट कर रखा है, तो ये एक गैल्वेनिक सेल बन गया, इलेक्ट्रोकेमिकल सेल बन गया। ये बोल रहा है ये किसमें पॉसिबल होगा, ये कौन से केस में पॉसिबल होगा। तो आपको क्या करना है, इसमें आपको ये देखना है कि इसका ई सेल जो है वो कौन से केस में पॉजिटिव आएगा, आपको ये चेक करना आना चाहिए। मैं ई सेल कैलकुलेट करता हूं इसका, देखिएगा ई सेल अगर अपन इसका लिखे तो ई सेल देखिएगा कैसे आएगा। E cell is equal to E naught of the cathode minus E naught of the anode, ये तो हो गया E naught cell minus 0.059 upon N की वैल्यू आ रही है 2 log of the x two plus upon y two plus, oxidation होना चाहिए, तो ये एक इक्वेशन बनने वाली। E naught anode minus E naught, sorry cathode minus anode minus 0.059 upon 2, ये ten raise to the power minus three है, ये ten raise to the power minus one है, पॉइंट वन दे रखा है, ten raise to the power minus two आगे गिरेगा, E naught of the cathode minus E naught of the anode plus point zero five nine, ये आ गया ई सेल। जिसके लिए ये पॉजिटिव आएगा वो वाली पॉसिबिलिटीज जो होगी वो सारी राइट होने वाली है। देखते हैं फर्स्ट केस के लिए आपको कह रहा है कि ऑप्शन फर्स्ट एक्स जो होगा वो कैडमियम रेस्पेक्टिवली बोल रहा है, एक्स कैडमियम हो वाई निकल हो, मींस ये एनोड बने, ये एनोड बने, ये कैथोड बने। तो कैथोड बनाना निकल को, तो इसका रिडक्शन पोटेंशियल लीजिएगा माइनस का पॉइंट टू फोर, ये लीजिए माइनस एनोड बनाना है कैडमियम का माइनस का point four plus point zero five nine, ये लीजिए। अगर अपन इसे सोल्व करते हैं तो ये बनेगा, ये बनेगा, पॉजिटिव वैल्यू जो है वो ज्यादा है, it means it is the greater than zero. E cell positive आ गया, it means reaction जो है वो स्पॉन्टेनियस है, तो first is the correct, first जो होगा वो करेक्ट है। ठीक है, सिमिलर वे में सेकंड ऑप्शन को चेक करते हैं, it is the anode and it is the cathode. Fe का कितना दे रखा है, माइनस का पॉइंट फोर फोर, इसका दे रखा है माइनस का point four plus point zero five nine. इसे अगर अपन सोल्व करें तो ये, ये बनेगा। इसको एक स्टेप और आगे लेके जाते हैं, ये लीजिए, अभी भी ये जो है वो ग्रेटर देन क्या आ रहा है, जीरो आ रहा है, ग्रेटर देन जीरो आ रहा है, it means E cell positive है, मींस रिएक्शन स्पॉन्टेनियस, तो ए बी हो गया, बी भी हो गया। नेक्स्ट देखते हैं, इसको अगर एक्स माना जाए it means it is the anode, it is the cathode. Cathode lead का बना है, it means minus का पॉइंट थर्टीन माइनस एनोड बना है निकल का minus point two four plus point zero five nine. ये डिफरेंस ही पॉजिटिव आ गया तो ओवरऑल वैल्यू पॉजिटिव ही आ रही है, ग्रेटर देन जीरो आएगा, it means E cell positive है, रिएक्शन स्पॉन्टेनियस होगा, C is also correct. Next देखते हैं last option, nickel and Fe का, it is the anode, it is the cathode, E naught of the cathode minus point four four minus E naught of the anode nickel का है point two four plus point zero five nine. अगर आप इसे सोल्व करते हैं plus point two nine nine plus का पॉइंट टू नाइन नाइन ये बन गया। यहां पे देखिएगा ये वैल्यू लेस देन जीरो आएगी, it means E cell इसका जो आना चाहिए, इसका ई सेल जो आएगा वो लेस देन जीरो आएगा, it means this reaction is non spontaneous, ये पॉसिबल नहीं है। तो इसके करेक्ट आंसर हो जाएंगे ए बी एंड सी। ये किसके लिए पॉसिबल है कि एक्स का डिसोल्यूशन हो जाए, तो मैंने कहा तीन पेयर के लिए पॉसिबल है, A B and C. Okay, चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फिफ्थ। क्या कह रहा है, the pair of complexes wherein both exhibit tetrahedral geometry is oblique R. आपको बोला है कौन से पेयर में दोनों टेट्राहेड्रल ज्योमेट्री एग्जिबिट करते हैं। देखिएगा यहाँ पे Fe का ऑक्सीडेशन नंबर कैलकुलेट करते हैं तो Fe का ऑक्सीडेशन नंबर आएगा प्लस का थ्री, प्लस का थ्री अगर अपन लिखे तो होता है three D five. Cl weak field ligand है, पेयरिंग नहीं करवाएगा तो पेयरिंग नहीं करवाएगा तो फोर एस जीरो है, फोर पी जीरो है, it means एक एस तीन पी मिलके हो जाएंगे S P three, S P three बोले तो टेट्राहेड्रल ज्योमेट्री हो जाएगी। ये लीजिए यहां पे बात करें Fe के ऊपर चार्ज है माइनस का टू, अगर माइनस का टू है it means it is the three D eight four S two four P zero. Carbonyl is the strong field ligand in S F L, strong field ligand की प्रेजेंस में पेयरिंग होगी तो it is the three D ten four S zero four P zero, एक एस तीन P S P three, it means ये भी कैसा होगा, टेट्राहेड्रल ज्योमेट्री का होगा। ये लीजिए ये दोनों टेट्राहेड्रल है, it means A is the correct answer. ठीक है, बात करते हैं बी के ऊपर। यहां पे कोबाल्ट का ऑक्सीडेशन नंबर माइनस वन आया तो माइनस वन आया, इसका मतलब three D eight four S two हो गया, four p zero, carbonyl strong field ligand है, in strong field ligand three d ten pairing possible हो जाएगी, four s zero, four p zero, एक एस हो गया, तीन पी हो गए, S p three, it means कैसा हो जाएगा, टेट्राहेड्रल हो जाएगा। ये लीजिए हो गया टेट्राहेड्रल। आगे देखिएगा सीओ, वैसे सीओ टू प्लस है cobalt, it is the three d seven, weak field ligand है, four s zero, four p zero, S p three, S p three बोले तो टेट्राहेड्रल कैसा हो जाएगा, टेट्राहेड्रल हो जाएगा। ये लीजिए, तो ए भी सही है, बी भी करेक्ट है अभी तक। चलिएगा नेक्स्ट देखते हैं अपन। नेक्स्ट देखिएगा आप सी वाले पार्ट पे आते हैं, N आई सी ओ होल फोर, निकल का ऑक्सीडेशन नंबर जीरो हो गया, three d eight four s two होता है, फोर पी जीरो होता है, कोबाल्ट, अ, सॉरी कार्बोनाइल जो होता है वो स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड होता है, तो in strong field ligand pairing हो जाएगी three d ten, four s zero, four p zero, एक एस तीन P, S p three, S p three बोले तो टेट्राहेड्रल। ये लीजिए, बात करते हैं N I C N whole four, nickel plus में है टू में, थ्री डी एट हो जाएगा, फोर एस जीरो है, फोर पी जीरो है, स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड की प्रेजेंस में पेयरिंग हो जाएगी, पेयरिंग होगी तो डी एट की पेयरिंग इस टाइप से होगी, ये दो इलेक्ट्रॉन चार छह दो आठ, एक डी हो गया, एक यहाँ का एस काम में आएगा, दो पी यहाँ से काम में लेंगे तो ये हो जाएगा D S P two, D S P two होगा, it is the square planar, कैसा हो जाएगा, स्क्वायर प्लेनर हो जाएगा। It means ये स्क्वायर प्लेनर है, ये टेट्राहेड्रल है, तो ये आंसर नहीं आएगा। बात करते हैं नेक्स्ट ऑप्शन पे, सी you plus one है, सी you plus one बोले तो it is the three d ten, three d ten में फोर एस जीरो हो गया, फोर पी जीरो हो गया, एस पी थ्री होगा, टेट्राहेड्रल होगा, चाहे वीक हो चाहे स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड हो। यहाँ पे कॉपर प्लस वन हो गया, कॉपर प्लस वन है, it means it is also tetrahedral, तो A B and D are correct, A B and D are correct, तीनों स्टेटमेंट जो होंगे वो करेक्ट हो जाएँगे। ओके, चले आगे नेक्स्ट देखिएगा, ये एक इनऑर्गेनिक का क्वेश्चन था। The correct statement related to oxo acid of phosphorus is oblique R. ये फॉस्फोरस के ऑक्सो एसिड या ऑक्सी एसिड से रिलेटेड प्रॉब्लम आई है। क्या कह रहा है, upon heating S three P O four, S three P O three, it is the phosphorus acid. इसको अगर आप हीट करते हैं तो पी एस थ्री बनता है प्लस एस थ्री पी ओ फोर बनता है, वेल नोन रिएक्शन है, it is the disproportionation reaction.
ये डिस्प्रपोर्शनेशन रिएक्शन है, ठीक है जी। डिस्प्रपोर्शनेशन रिएक्शन है तो देखिएगा यहाँ पे कैसे चेक करते हैं। इसका ऑक्सीडेशन नंबर प्लस थ्री है, इसका ऑक्सीडेशन नंबर माइनस थ्री है, इसका ऑक्सीडेशन नंबर प्लस फाइव है। एक ही एलिमेंट का oxidation number increase and decrease दोनों हो जाए तो उसे डिस्प्रपोर्शनेशन रिएक्शन बोलते हैं। It means first is the correct. S three P O three can act as reducing agent, S three P O four can not. अगर किसी भी एलिमेंट का ऑक्सीडेशन नंबर हाईएस्ट होता है, हाईएस्ट होता है, then it act only oxidising agent. Lowest होता है then it act only reducing agent, and intermediate होता है, इन बिटवीन होता है, तो उस कंडीशन में both oxidising agent and reducing agent. Phosphorus के लिए अगर मैं बात करूं तो फॉस्फोरस के ऑक्सीडेशन नंबर की रेंज होती है minus three to plus five. इसमें बात करें अगर अपन तो इसमें तो इसका प्लस थ्री है, इसमें इसका प्लस फाइव है, तो ये ओनली फोर क्या होगा, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होगा, तो ये रिड्यूसिंग एजेंट नहीं है। But S three P O three reducing agent की तरह एक्ट कर सकता है, इसका मतलब ये भी स्टेटमेंट सही है। S three P O four can not, ये नहीं करेगा, सही बात है। एस थ्री पी ओ थ्री कर सकता है, यस कर सकता है। S three P O three is monobasic acid, it is the wrong. ये जो है वो डाइबेसिक एसिड है। अगर आप इसके स्ट्रक्चर की बात करोगे तो इसका स्ट्रक्चर ये होता है, दो हाइड्रोजन आयोनाइजेबल होते हैं, ये डाइबेसिक एसिड है, ये दोनों हाइड्रोजन जो है वो एसिडिक है, it is the dibasic acid. ये लीजिए, बात करते हैं the hydrogen atom of pH bond, ये गलत हो गया। The hydrogen atom of pH bond in S three P O three is not ionizable in water. ये आयोनाइजेबल नहीं है पीएच वाला, ये H plus नहीं देता है, ठीक है, ये H plus नहीं देगा। H plus वही देगा जो सल्फर से कनेक्टेड हो, ऑक्सीजन से, नाइट्रोजन से, या फिर हेलोजन से, या sp hybridise carbon से। तो इसका मतलब ये फॉस्फोरस से कनेक्टेड हाइड्रोजन जो होगा वो आयोनाइजेबल नहीं होगा, ये भी स्टेटमेंट सही है। A B and D statement are correct हो जाएँगे। चले आगे, नेक्स्ट देखिएगा section number two. This section contains three question stems, तीन क्वेश्चन स्टेम आ रहे। There are two question corresponding to each question stem. एक क्वेश्चन स्टेम में जो होंगे वो दो क्वेश्चन आएँगे। The answer to each question is numerical value, आपको न्यूमेरिकल वैल्यू में देना है, ठीक है। If the numerical value has more than two decimal place, round off the value of two decimal place, इसका मतलब आपको आंसर टू डेसिमल प्लेस में देना है, ठीक है। चलिए फर्स्ट नंबर क्या कह रहा है, फर्स्ट स्टेम क्या कह रहा है, At 298 Kelvin, the limiting molar conductivity of weak monobasic acid, it means it is the lambda naught. At 298 Kelvin, for aqueous solution of the acid, the degree of dissociation is alpha and the molar conductivity is Y into 10 raised to the power 2.
at 298 Kelvin upon 20 times dilution with water, the molar conductivity of the solution becomes 3y into 10 raised to the power 2 Siemens centimeter square per mole. The value of alpha is, ठीक है, देखिएगा अल्फा जो होता है it is the lambda m या lambda c upon lambda naught. किसी पर्टिकुलर कंसेंट्रेशन पर molar conductivity divide by molar conductivity at infinite dilution, तो इसकी वैल्यू है y into ten raise to the power two upon four into ten raise to the power two. It means alpha is equal to y by four. ये एक इक्वेशन बन गई। आपने डाइल्यूशन किया तो अल्फा चेंज हुआ, मैंने कहा अल्फा डैश, कंडक्टिविटी भी चेंज हुई three y into ten raise to the power two divide by four into ten raise to the power two, it is the three into y by four, three into y by four. मैं ऐसा बोल दूं क्या, it is the three alpha. Alpha dash जो हो गया वो थ्री अल्फा हो गया। मोनोबेसिक एसिड है, टेम्परेचर आपने चेंज नहीं किया, it means इसका डिसोसिएशन कांस्टेंट के जो होगा C alpha square upon one minus alpha, वो चेंज नहीं होना चाहिए। ये लीजिए, आपने जब ये कह रहा है फाइनल डाइल्यूशन ट्वेंटी टाइम्स तक हो गया है, तो कंसेंट्रेशन सी डैश जो आएगी it is the C by twenty. Value put कीजिएगा C alpha square upon one minus alpha, it is the C by twenty, it is the three alpha का square upon one minus three alpha. C से सी कैंसिल हो जाएगा, अल्फा से अल्फा कैंसिल हुआ, तो यहां पे बच जाएगा आपके पास one upon one minus alpha, it is the nine by twenty into one minus three alpha. Twenty minus sixty alpha, it is equal to nine minus nine alpha, it is the fifty one alpha equal to eleven, then alpha is equal to eleven by fifty one, ये आ जाएगा। और इसको सोल्व करने पर आपको वैल्यू मिलेगी जीरो पॉइंट टू वन फाइव। आपको डेसिमल के टू प्लेस तक आंसर देना है तो जीरो पॉइंट टू टू आंसर आ जाएगा। ठीक है, ये अल्फा की वैल्यू आ जाएगी। नेक्स्ट क्या कह रहा है, द वैल्यू ऑफ वाई। यहां से अगर अपन को वाई की वैल्यू चाहिए तो alpha into four, zero point two one five into four, zero point eight six आ जाएगा। वाई की वैल्यू जीरो पॉइंट एट सिक्स आ जाएगी। ओके, ये दोनों एक क्वेश्चन बन जाएगा तो दूसरा क्वेश्चन बन जाएगा। सिंपल सा है, पहले आप अल्फा में रिलेशन लेके आए और फिर मोनोबेसिक एसिड का के जो है वो कांस्टेंट रहना चाहिए, ये ओनली फॉर टेम्परेचर के साथ चेंज होता है, इस कंसेप्ट का मैंने यूज किया है।
देखिएगा next, reaction of x gram of Sn, ये लीजिएगा Sn with HCl quantitatively produce a salt, salt ये बनेगा SnCl2 plus H2। Entire amount of the salt reacted with Y gram of nitrobenzene, SnCl2 की रिएक्शन करवानी है Y gram of nitrobenzene, it is the nitrobenzene, तो बनेगा डाइएजोनियम, अमोनियम एनिलीन बनता है, वैसे एनिलीनियम क्लोराइड बनेगा because HCl साथ में प्रेजेंट है, प्लस SnCl4 बन जाएगा। नाइट्रोबेंजीन का एनिलीन में रिडक्शन हुआ है, ठीक है, तो यहाँ पे Sn का जो होगा वो ऑक्सीडेशन होगा प्लस टू से प्लस फोर में। ये कह रहा है 1.29 ग्राम ऑर्गेनिक सॉल्ट प्रोड्यूस हुआ है। वापस एक बार क्वेश्चन देख लेते हैं। Reaction of x gram of Sn with HCl quantitatively produce a salt, entire amount of the salt reacted with Y gram of nitrobenzene in the presence of required amount of HCl to produce 1.29 gram of organic salt. ठीक है, the value of x, इसका मतलब इसकी वैल्यू चाहिए आपको। मैं आपको एक बात बोलूं क्या, इस रिएक्शन में अगर मैं बैलेंसिंग नहीं करना चाहता हूं तो इक्विवेलेंस ऑफ Sn फर्स्ट वाली रिएक्शन से it is equal to equivalence of SnCl2 होगा, and equivalence of SnCl2 it is equal to equivalence of anilinium chloride. ये लीजिए, इसका मतलब मैं इन दोनों के इक्विवेलेंस बराबर कर दूं क्या, equivalence of Sn it is equal to equivalence of diazonium, diazonium sorry anilinium chloride, इसके बराबर हो जाएगा। ठीक है, दोनों के इक्विवेलेंस इक्वल करने हैं। इसका मास x है, इक्विवेलेंस का फॉर्मूला होता है mass upon equivalent weight. Equivalent weight होता है एटॉमिक वेट या molecular weight, means molar mass 119 divide by इसका एन फैक्टर इस रिएक्शन में यहाँ पे जीरो था और यहाँ पे पहुंच गया प्लस टू में, इट इज द टू। इसका कितना दे रखा है 1.29 ग्राम, इसका मॉलिक्यूलर वेट होता है 129 अपॉन इसका एन फैक्टर देखिएगा, यहाँ पे नाइट्रोजन का ऑक्सीडेशन नंबर जो है it is the plus three और यहाँ पे नाइट्रोजन का ऑक्सीडेशन नंबर माइनस थ्री हो गया। कितने का चेंज हुआ, 6 इलेक्ट्रॉन का चेंज हुआ, इट मींस इसका एन फैक्टर जो होगा वो 6 होगा। अब अपन इसको सॉल्व करें तो यहां से अपन को मालूम चलेगा x इज इक्वल टू ये हो जाएगा 3, 119 into three into ten raise to the power minus two, it is the 3.57 gram, exact आ जाएगा। तो x की वैल्यू आ गई 3.57 ग्राम। नेक्स्ट देखते हैं वैल्यू ऑफ y। ये कह रहा है कि बताओ नाइट्रोबेंजीन कितना होगा। मैं एक सिंपल सी बात बोल रहा हूं, एक बेंजीन रिंग दिख रही है, इधर भी एक बेंजीन रिंग दिख रही है, इसका मतलब इसका एक मोल होगा तो इसका एक मोल बनेगा। तो ऐसा बोल दूं क्या, number of moles of nitrobenzene it is equal to, इसका स्टोकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट 1 है, is equal to number of moles of anilinium chloride, ये होना चाहिए। तो मैंने कहा इसका y upon 123 it is equal to 1.29 upon इसका मॉलिक्यूलर वेट मोल बराबर किए मैंने, तो यहां से y is equal to कितना आ जाएगा, 1.23 ग्राम आ जाएगा। ये लीजिएगा वैल्यू ऑफ y पूछिए 1.23 ग्राम, इसका करेक्ट आंसर आ गया। अगर इस टाइम में एक क्वेश्चन बन गया तो दोनों इजीली बन जाएंगे वहां पे। नेक्स्ट देखिएगा, ये एक तरीके से ये क्वेश्चन भी जो है वो रेडॉक्स का क्वालिटेटिव, ये अपन कंसेप्ट ऑफ इक्विवेलेंस से रिलेटेड ये भी question. A sample of 5.6 gram containing iron is completely dissolved in a cold dilute HCl to prepare a 250 ml of solution. Titration of 25 ml of this solution requires 12.5 ml of 0.03 molar KMnO4 solution to reach the end point. Number of moles of Fe2 plus present in 250 ml solution is X into 10 raised to the power minus 2. The amount of iron present in the sample is Y percentage by weight. Then value of X and Y. एक सिंपल सा तरीका है, इसमें मैंने मान लिया कुछ आयरन होगा, क्या होगा, आयरन होगा, ठीक है। तो मैंने कहा कि आयरन था, उसने HCl के साथ रिएक्शन की, बन गया FeCl2, ओके। फिर ये कह रहा है इसका 25 ml को टाइट्रेट करवाया, तो इक्विवेलेंस ऑफ FeCl2, चलो टाइट्रेट करवा देते पहले। तो FeCl2 की रिएक्शन करवानी है KMnO4 के साथ, मीडियम रख रहा है एसिडिक क्योंकि ऑलरेडी एसिडिक है, HCl था। Fe2 plus का ऑक्सीडेशन होगा Fe3 plus में, it is the Mn2 plus. Equivalence बराबर कर रहा हूं, equivalence of FeCl2 it is equal to equivalence of KMnO4। Equivalence का फॉर्मूला होता है mole of FeCl2 into N factor, इसका एन फैक्टर 1 है, प्लस टू से प्लस थ्री में गया है। इसके लिए अगर अपन बात करें इक्विवेलेंस की KMnO4 के लिए, तो KMnO4 का 0.03 मोलारिटी है, इंटू एन फैक्टर लगाइएगा 5 है, into volume 12.5 into ten raise to the power minus three. ये मोल आगे FeCl2 के, ये किसमें आए इन 25 ml, क्यों आपने कितना ml लिया था इसका 25 ml, तो number of moles of FeCl2 in fifty, 250 ml में कितना आ जाएगा, 10 टाइम्स कर दीजिएगा इसको आप, 10 टाइम्स करोगे तो 10 का मल्टीप्लाई करते ही it is the ten raise to the power minus two.
एक बात बताइएगा, जितना Fe2+ का FeCl2 का मोल होगा उतना ही तो Fe2+ का मोल होगा, ठीक है। आपसे बोला Fe plus two के कितने मोल्स होने चाहिए, तो number of moles of Fe2+ भी तो इतना ही होगा। अगर आप इसे मल्टीप्लाई करते हैं तो it is the 1.875 into ten raise to the power minus two. ये कह रहा है x है, तो x की वैल्यू आ गई 1.875। The amount of iron present in the sample is Y percentage. अगर ये आयरन का मोल आ गया है तो परसेंटेज बाय वेट के लिए बात करें तो आयरन के मोल को मैं मल्टीप्लाई कर देता हूं मास से, मोल, मोलर मास से, तो ये इसका मास आ गया upon mass of the sample 5.6 into 100, ये 100 से 100 कैंसिल हो गया, it is the 10, means 18.75% आ जाएगा। 18.75% जो आएगा वो परसेंटेज बाय वेट आ जाएगा। वैल्यू ऑफ वाई पूछिए 18.75 हो जाएगा। ओके।
ये क्वेश्चन, इस क्वेश्चन की बात करते हैं। द अमाउंट ऑफ एनर्जी, एक पैराग्राफ दिया हुआ है और बोल रहा है कि इस होमोलाइटिक क्लीवेज करते हैं इन बॉन्डों का तो इतनी एनर्जी की हमें रिक्वायर्ड होती है। तो मैं ऐसा करता हूं, इस क्वेश्चन को सोल्व करूं तो मैं पहले ये एनर्जी को एक कॉलम में लिख लेता हूं क्योंकि मुझे इनकी जरूरत पड़ेगी जगह जगह। तो यहाँ पे देखो आपको क्या दिया हुआ है कि सी एच थ्री एच इस बॉन्ड को ब्रेक किया, सी एल सी एल इस बॉन्ड को ब्रेक किया, सी एच थ्री सी एल इस बॉन्ड को ब्रेक किया, एच सी एल इस बॉन्ड को ब्रेक किया। तो इसके लिए कितनी एनर्जी चाहिए? 105। इसके लिए कितनी चाहिए? 58 किलो कैलोरी में है सब वैल्यू। इसके लिए 85 और इसके लिए चाहिए 103। चलो अब अपने पास क्वेश्चन क्या है उसको चेक करते हैं। ये लो, आपको बोला है correct match of the C H bond shown in bold, मतलब इसमें ये सी एच बॉन्ड, ये सी एच बॉन्ड, ये सी एच बॉन्ड, ये C H bond in column J with their bond dissociation energy in column. तो इसका सिंपल सा कंसेप्ट है, देखो कार्बन हाइड्रोजन बॉन्ड है, ये ब्रेक हुआ और यहां पर क्या बना? रेडिकल। तो मैं बोल रहा हूं stability of radical is inversely proportional to carbon hydrogen bond dissociation energy. भाई जितना ज्यादा स्टेबल रेडिकल बनेगा उस बॉन्ड को ब्रेक करने के लिए उतनी ही कम हमें एनर्जी देनी पड़ेगी। तो जितना ज्यादा स्टेबल रेडिकल बनेगा कार्बन हाइड्रोजन बॉन्ड एनर्जी उतनी ही कम रहेगी। अब इसमें रेडिकल कौन सा बन रहा है? देखो P में जो रेडिकल बन रहा है वो ये वाला बन रहा है C H C H three C H three, और जो Q में जो रेडिकल बन रहा है वो बन रहा है पी एच और ये सी एच टू। ये stable by resonance, stable by reso, और ये stable by hyper conjugation, stable by hyper कॉन्जुगेशन, ये कौन जो हाइपर कॉन्जुगेशन से क्या है, स्टेबल है, इसके पास सिक्स अल्फा हाइड्रोजन है और ये रेजोनेंस है। और ये वाला आर में बनेगा आपके पास C H radical double bond C H two, और एस में जो बनेगा आपके पास वो बनेगा C triple bond C H radical. यहाँ पे ट्रिपल बॉन्ड है भैया, प्रिंटिंग में, प्रिंटिंग में मैं थोड़ा सा मिसिंग हो गया है। तो यहाँ stability of radical, stability of radical सबसे ज्यादा कौन हुआ, क्यू हुआ, उसके बाद कौन हुआ, आर हुआ। अब यहाँ sp2 में है, यहाँ sp में है, sp2 का s परसेंट करेक्टर कम है तो वहां ज्यादा स्टेबल है, तो उसके बाद आएगा आपके पास, सबसे पहले आपके पास क्यू आया, उसके बाद पी आएगा, पी, उसके बाद आपके पास आर, उसके बाद एस। तो carbon hydrogen bond dissociation energy की बात करूं ना तो सबसे ज्यादा किसके लिए चाहिए, एस के लिए सबसे ज्यादा चाहिए। तो एस के लिए वैल्यू जो होगी ना वो होगी 132, एस के लिए हो जाएगा फर्स्ट, फर्स्ट एस के लिए फर्स्ट। उसके बाद चाहिए आर के लिए, आर के लिए सेकंड हाईएस्ट वैल्यू कौन सी है, सेकंड, आर के लिए हो जाएगा सेकंड। फिर पी के लिए चाहिए, वो चाहिए पी के लिए 95, इसके लिए हो जाएगा थर्ड, और इसके लिए हो जाएगा फोर्थ। ऐसा ऑप्शन चेक करोगे तो फर्स्ट ऑप्शन आएगा, इसलिए first is correct answer. Next, ये क्वेश्चन भी अच्छा क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन को सोल्व करें तो इसके लिए हमें इन डेटा की रिक्वायर्ड होगी, तो मैंने एजिट रखे हैं डेटा को। क्या बोल रहा है ये देखो, इस क्वेश्चन को देखें तो सबसे पहले for the following reaction the correct statement is, एक आपको रिएक्शन दी हुई है, इसके लिए कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है ये आपसे पूछा हुआ है। तो देखिए आप इधर इनिशिएशन स्टेप, अच्छा इस रिएक्शन का मैकेनिज्म क्या होगा, पहले मैकेनिज्म का पता होना चाहिए, ठीक है। सबसे पहले इनिशिएशन स्टेप आएगा, सबसे पहले इनिशिएशन स्टेप आएगा, और इसमें ये Cl और ये Cl वाला बॉन्ड टूटेगा और 2Cl radical बनेंगे। फिर आएगा प्रोपोगेशन, प्रोपोगेशन में क्या होगा, CH3H, ये Cl radical, और यहां आपके पास बनेगा HCl और CH3 radical. फिर CH3 radical जो है वो Cl और Cl से रिएक्ट करेगा और बनाएगा CH3Cl और ये Cl radical.
ये लो। अब अपन क्वेश्चन को देखते हैं कि क्वेश्चन क्या बोला है। क्वेश्चन में बोला है कि the initiation step is exothermic. तो इनिशिएशन स्टेप में देखो Cl Cl के लिए बॉन्ड को ब्रेक करने के लिए हमें 58 किलो कैलोरी एनर्जी की रिक्वायर्ड होगी, तो इसका डेल एच जो आएगा ना वो पॉजिटिव आएगा और वो कितना आएगा 158। तो ये बोल रहा है कि सॉरी केवल 58, केवल 58 डेटा दिए हुए हैं अपन को, 58 माइनस में ना हमने बॉन्ड ब्रेक किया है, बॉन्ड तो बना ही नहीं है, तो बॉन्ड ब्रेक किया तो एनर्जी हमें देनी पड़ी है, मतलब एंडोथर्मिक प्रोसेस है। तो फर्स्ट स्टेटमेंट क्या है, गलत। Second propagation step involving CH3 formation, जहां आपने CH3 का फॉर्मेशन किया है इज एक्सोथर्मिक। तो देखो CH3 का फॉर्मेशन मैंने इस स्टेप में किया है, इधर मैंने CH3H का बॉन्ड ब्रेक किया है, तो CH3H का बॉन्ड ब्रेक किया तो मुझे कितनी एनर्जी देनी पड़ी है, 105 एनर्जी देनी पड़ी है। और इधर मुझे HCl का बॉन्ड बना है, HCl के बॉन्ड में कितनी एनर्जी मुझे मिली है, वो मिली है 103। तो ये माइनस है और ये पॉजिटिव है, मतलब ये स्टेप भी डेल एच इसका भी कितना आ रहा है, पॉजिटिव आ रहा है, ये भी एंडोथर्मिक है और बोल रहा है कि एक्सोथर्मिक होगी ना, ये भी गलत है। Propagation step involving CH3Cl formation is endothermic. तो देखो CH3Cl formation, CH3Cl formation बना तो इसके लिए कितनी एनर्जी रिलीज होगी, 85। और Cl Cl वाला जो मैंने दिया है वो एनर्जी कितनी दी है, ये प्लस 58 है और इतनी एनर्जी रिलीज हुई है, तो इसमें तो एनर्जी रिलीज हुई है, तो ओवरऑल स्टेप कैसा हुआ है, ये एक्सोथर्मिक हुआ है और ये बोल रहा है एंडोथर्मिक होगी ना, ये गलत हो गया, एंडोथर्मिक नहीं होगी। फिर है the reaction is exothermic. Overall reaction की अगर बात करें तो सिंपल सा कंसेप्ट है, CH4 है, Cl Cl है और लाइट की प्रेजेंस में रिएक्शन हुई है CH3Cl और ये HCl है। तो यहां CH4 में मैंने CH3H का बॉन्ड ब्रेक किया तो यहां 105 एनर्जी मैंने दी, Cl Cl में बॉन्ड ब्रेक किया मैंने यहां 58 एनर्जी दी, ये एनर्जी मैंने जो दी है मतलब रिक्वायर्ड एनर्जी है। CH3Cl बना तो 85, HCl बना तो आपके पास 103, तो ये वाला, तो यहां आप निकालोगे तो माइनस टू किलो कैलोरी पर मोल एनर्जी आपको मिलेगी, मतलब ओवरऑल रिएक्शन एक्सोथर्मिक है और एनर्जी जो रिलीज होगी वो होगी minus two five kilo calorie, minus two five kilo calorie energy release हो जाएगी। तो आंसर जो जाएगा वो जाएगा डी। होपफुली सॉल्यूशन आपको समझ में आया होगा, इजी पेपर था और ऑलमोस्ट पेपर एनसीईआरटी की रिएक्शंस को ही बिलोंग करते हुए था।
The reaction of K3FeCN whole six with freshly prepared FeSO4 solution produces a dark blue precipitate called Turnbull's blue. ये कह रहा है K3FeCN whole six की अगर आप रिएक्शन करवाते हो किससे, FeSO4 से, किससे करवा रहे हो, FeSO4 से, तो ये टर्नबुल्स ब्लू बनेगा, टर्न, टर्नबुल्स ब्लू बनेगा, ये हो जाएगा Fe3FeCN whole six whole twice, it is the Turnbull's blue.
Turnbull's blue, इसके बारे में आपको इसने बोला भी है। ये कह रहा है इसी K four F E C N whole six की रिएक्शन अगर, इसकी रिएक्शन अगर F E S O four के साथ करवाई जाए in the absence of air, complete absence of air, अगर एब्सेंस ऑफ एयर रखा है तो एफ ई टू प्लस जो बनेगा उसका ऑक्सीडेशन नहीं हो पाएगा और ये बनेगा K two F E F E C N whole six, या फिर एफ ई होल ट्वाइस भी बोल सकते हो, F E two F E C N whole six बन जाएगा। इसको इन्होंने नाम दिया है X, it is the X. आगे क्या कह रहा है, which turns blue in air, बिल्कुल ये प्रशियन ब्लू में कन्वर्ट हो जाएगा in the presence of air. In the presence of air जो होगा ये F E two plus F E three plus में कन्वर्ट हो जाएगा। अगर ऐसा हुआ तो ये फॉर्मूला ऐसा बन जाएगा प्रशियन ब्लू का, ये लीजिए, it is the Prussian blue. तो इससे पूछा है एक्स कौन होगा, तो एक्स है K two F E F E C N whole six, ये रहा, third is the correct answer. ठीक है, आगे क्या कह रहा है, mixing the F E S O four solution, ये लीजिएगा F E S O four solution को N A N O three के साथ in the presence of H two S O four, यहां पे देखिएगा ये NO बनेगा, साथ में फेरिक सल्फेट भी बनेगा। ये NO जो है वो रिमेनिंग Fe2+ के साथ, जो रिमेनिंग Fe2+ है उसके साथ रिएक्शन करके ब्राउन रिंग कॉम्प्लेक्स बनाता है, जिसका formula Fe H two O whole five N O sulphate होता है। ये लीजिए, ये माइनस टू है तो यहाँ पे प्लस टू आना चाहिए, ये प्लस वन का होगा, ये प्लस वन का होगा। तो यहाँ पे आपसे पूछ रहा है ब्राउन रिंग कॉम्प्लेक्स कौन सा होगा, F E H two O whole five N O two plus, it means D is the correct answer. ये ब्राउन रिंग टेस्ट था, ब्राउन रिंग कॉम्प्लेक्स है, it is the test of nitrate ion. ठीक है, ये एक पैराग्राफ, सिंपल सा पैराग्राफ था। नेक्स्ट इंटीजर टाइप क्वेश्चन आ गए। One mole of ideal gas at 900 Kelvin undergoes two reversible process, first followed by second, as shown below. If the work done by the gas in the two processes are same, the value of ln V3 by V2. इसकी आपसे वैल्यू पूछ रहा है। सुनिएगा, ये U by R और S का ग्राफ है। अल्टीमेटली ये ग्राफ किसके बीच में बना हुआ है? U and S, internal energy and entropy के बीच में। U is the internal energy, S is the entropy. Okay, तो सुनिएगा, इस वाले पॉइंट पे अगर मैं बात करूं फर्स्ट वाले प्रोसेस में, तो यहां पे देखिएगा एंट्रोपी पूरी कांस्टेंट है। रिवर्सिबल प्रोसेस में एंट्रोपी कांस्टेंट होती है ओनली फॉर एडियाबैटिक प्रोसेस में। कौन से प्रोसेस में? एडियाबैटिक प्रोसेस में। इसका मतलब फर्स्ट वाला process is the adiabatic process, ये एडियाबैटिक है।
एडियाबैटिक में वर्क डन जो होता है वो डेल्टा यू के बराबर होता है। अगर आप डेल्टा यू कैलकुलेट करना चाहते हो तो फाइनल इंटरनल एनर्जी 450 आर है, इनिशियल 2250 आर है, 450 आर माइनस ये हो जाएगा, इट इज द माइनस का 1800 आर। ये किसके बराबर होता है? एन सीवी डेल्टा टी के भी बराबर होता है। ये लीजिए, एन की वैल्यू 1 है, सीवी की वैल्यू फाइव बाई टू are दे रखी है आपको, delta T final temperature minus initial temperature 900 है, इट इज द माइनस का 1800 आर, आर से आर कैंसिल हो गया, ये हो जाएगा अपने पास कितना 360, 360 T minus 900, it is the 720, means temperature जो आएगा माइनस का ये 180 केल्विन आ गया, मींस टी टू टेम्परेचर जो आया वो 180 केल्विन आ गया। बात करते हैं प्रोसेस सेकंड की। प्रोसेस सेकंड में इंटरनल एनर्जी कांस्टेंट है, अगर इंटरनल एनर्जी कांस्टेंट है it means it is the isothermal process. कैसा प्रोसेस है? आइसोथर्मल। सेकंड रिवर्सिबल आइसोथर्मल है, बोला हुआ है रिवर्सिबल प्रोसेस है, आइसोथर्मल है, तो वर्क डन किसके बराबर होगा? Minus N R T L N V three by V two, क्योंकि इसका फाइनल वॉल्यूम जो है वो वी थ्री है, इनिशियल वॉल्यूम वी टू है। अप्लाई कीजिएगा, दोनों का वर्क डन इक्वल है, तो इसको माइनस का 1800 कर दीजिएगा, आर माइनस वन, आर की वैल्यू आर, टेम्परेचर कितना हो गया 180, L N V three by V two, ये हो जाएगा 180 आर से ये कैंसिल आउट होके L N V three by V two, it is equal to 10, ये बच जाएगा। ये आपसे पूछा है L N V three by V two कितना होगा, it is the 10। Next problem पे आते हैं। Consider a helium atom that absorb a photon of wavelength 330 nanometer. The change in the velocity of helium atom after the photon absorption, assume momentum is conserved when photon is absorbed. Momentum का कंजर्वेशन करना है तो मोमेंटम जो होगा वो आफ्टर m डेल्टा v होगा। पहले, पहले जो होगा वो मोमेंटम कितना था, h बाई लैम्डा। ये फोटोन का मोमेंटम था जो इसको शिफ्ट हो गया है, तो मोमेंटम का कंजर्वेशन मैंने अप्लाई किया, m delta v is equal to h by lambda, delta v is equal to h upon m lambda हो जाएगा। वैल्यू पुट कर रहा हूं सारी, 6.6 into ten raise to the power minus thirty four, ऐसा यूनिट में पुट करते हैं। सुनिएगा, हीलियम के अगर वन एटम के मास की बात करते हैं तो अपन बोलते हैं फोर ए एम यू होता है।
4 ग्राम अपॉन Na होता है, ये लीजिए। तो इसका मास जब पुट करूंगा तो 4 ग्राम, ग्राम को किलोग्राम में कन्वर्ट कर दिया, डिवाइड बाई Na, Na है six into ten raise to the power twenty three, lambda दे रखा है थ्री थर्टी नैनोमीटर, नैनोमीटर को मीटर में कन्वर्ट किया ten raise to the power minus nine. ये सारा किसमें आया है, ऐसा यूनिट में आया है, it means ये मीटर पर सेकंड में आएगा। ये आपके पास पावर बच गई माइनस इलेवन, इलेवन ट्वेंटी थ्री भी ऊपर गया, इलेवन ऊपर गया, ये लीजिए थर्टी फोर से थर्टी फोर की पावर कैंसिल आउट हो गई, ठीक है। ये हो गया point two, it is the point three, it is the point three metre per second. आपको चाहिए सेंटीमीटर पर सेकेंड में, हंड्रेड का मल्टीप्लाई कर दीजिएगा, it is the thirty centimetre per second, ये आंसर आ जाएगा, thirty is the correct answer. Next problem देखिएगा, ozonolysis of ClO2 produces an oxide of chlorine. इसका जब ओजोनोलाइसिस करवाओगे तो ये बनेगा Cl2O6 plus half of the O2। Oxidation state of chlorine in this oxide, oxidation state में x मान लेता हूं, एवरेज बोला है, तो 2x plus six into minus two equal to zero, two x is equal to plus twelve, x is equal to plus six, it means answer आएगा सिक्स। ओके, फिजिकल का वेटेज ज्यादा था ओवरऑल, ठीक है, इनऑर्गेनिक के तीन चार क्वेश्चन थे और फिजिकल के क्वेश्चन को जो है वो इनऑर्गेनिक और ऑर्गेनिक के क्वेश्चंस के साथ कंबाइन करके एक अच्छा सा पेपर था जिसको अपन ने डिस्कस किया। Okay, thank you.